Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे क्लास वन से लेके class 12 तक सारा का सारा एजुकेशन आपको exclusively free of cost provide कराया जाता है। मतलब ये कि यहाँ पर ऐसा कभी भी नहीं होता कि आपको दो चैप्टर्स फ्री ऑफ कॉस्ट मिले और उसके बाद बचे हुए कोर्स को एक्सेस करने के लिए आपसे बोला जाए कि आपको किसी तरीके की कोई फ़ीस देना पड़ेगी या फिर कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। ऐसा नहीं होता। Magnet brains में सारा का सारा कंटेंट, सारा का सारा कोर्स आप exclusively free of cost access कर सकते हैं। हैविंग सेड that, हम लोग अपना आज का जो सेशन है शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, आपका जो टर्म टू के एग्जामिनेशन हैं वो करीब आ रहे हैं। अब आपका जो टर्म टू का सिलेबस है उसमें ये पांच यूनिट्स आने वाले हैं: Kings and Chronicles, Colonialism and Countryside, Rebels and the Raj, Mahatma Gandhi and the National Movement and lastly Framing of the Constitution. ये इतने चैप्टर जो हैं आप लोगों के इस पर्टिकुलर सेशन में या फिर इस टर्म में आएंगे। तो इसका एक छोटा सा रिवीजन हो जाए, आप लोगों की तैयारी कैसा है, आप लोग इसको असेस कर पाएँ, आपके कितने कंसेप्ट क्लियर हैं, इस चीज़ को देखने के लिए मैं MCQs की एक छोटी सी सीरीज़ आज लेकर आया हूँ आप लोगों के साथ में। इसमें हम लोग करेंगे ये कि जो पांचों आपके चैप्टर्स हैं इसमें से जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उसके ऊपर मैंने कुछ MCQs बनाए हैं, वो MCQs हम लोग सॉल्व करेंगे और उसके साथ साथ थोड़ा बहुत हम लोग कंसेप्ट को भी डिस्कस करते चलेंगे। अब हालांकि MCQs वगैरह अपने एग्जाम में नहीं आ रहा है, मगर इससे होगा ये कि अपना जो रिविज़न है अपने टॉपिक्स पे अपनी कितनी पकड़ है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स अपन कितना रिकॉल कर पा रहे हैं और कितना अपन को उनके बारे में याद है, इससे समझ में आएगा। तो इस पर्टिकुलर सेशन में आप लोग मेरे साथ जब इन क्वेश्चंस वगैरह को सॉल्व करेंगे तो जिस भी पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर वो क्वेश्चन होगा आपने वो टॉपिक रिकॉल करना है। सवाल का तो जवाब देना ही देना है, मगर साथ ही साथ उस टॉपिक को रिकॉल भी करना है। थोड़ा सा मैं भी डिस्कस करता चलूँगा तो उससे भी आप याद करिएगा कि आप कितना रिटेंशन कर पा रहे हैं, जो कितना आपको याद आ रहा है, कितना आप जो है उसको रिकॉल कर पा रहे हैं। इस तरीके से एक अच्छा रिविज़न हो जाएगा और एग्जाम के पहले हमें एक अंदाज़ा भी लग जाएगा कि अभी हमारी क्या स्थिति है, हमें क्या इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। ये सारी चीज़ें हम लोग ज़्यादा इफेक्टिवली समझ पाएंगे। तो now without any further ado here we begin. आप और ये सीक्वेंस में आपको MCQs देखने के लिए मिलेंगे, पहले आपके किंग्स एंड क्रॉनिकल्स वाले चैप्टर के, फिर उसके बाद वाले के, उसके बाद वाले के, और इस तरीके से। तो इससे भी अपने को जो है एक बार में एक ही चैप्टर के ऊपर फोकस करना होगा। चले आगे बढ़ते हैं, शुरुआत करते हैं। सबसे पहला question, Mughals were descendant father side of. Mughals जो थे वो अपने पिता की तरफ से किसके वंशज थे या किसके डिसेंडेंट थे, हमको ये बताना है। Genghis Khan, Timur, Ibn Battuta and Safavids. इसका जवाब आसान है, कोई खास मुश्किल नहीं है कि मुगल जो थे अपने पिता की तरफ से तिमूर के वंशज कहलाते थे, या फिर वो अपने आप को तिमूर का वंशज, जिसको हम लोग हिंदी में तैमूर बोलते हैं, उसका वंशज माना करते थे। अब एक बात इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, मुगल अपने आप को, ये तो खैर सवाल हो गया, जितनों जितने इसका जवाब दे पाए बहुत अच्छी बात है, अगर आप नहीं जवाब दे पाए तो भी कोई इशूज़ नहीं है, एक बार रिवाइज करिए हो जाएगा, या फिर जाके एक बार मेरे लेक्चर्स देखिए, मैंने उसमें इस चीज़ को डिस्कस किया, याद हो जाएगा। ये बात इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ से जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि मुगल अपने आप को कभी भी मुगल नहीं कहते थे। मुगल अपने आप को किस नाम से बुलाते थे? मुगल अपने आप को कहते थे तिमूरीट्स। अब यही जो है कंसेप्ट्स वगैरह की प्रैक्टिस के लिए मैंने सेशन वगैरह रखा था कि मुगल अपने आप को मुगल नहीं कहते थे, याद रखिएगा, मुगल अपने आप को क्या कहते थे? तिमूरिद्स कहते थे, यानी कि तिमूर के वंशज। और मुगलों को मुगल कहना किसने शुरू किया है? यूरोपियंस ने प्रोमिनेंटली मुगलों को मुगल कहना सोलहवीं शताब्दी के आसपास से शुरू किया था। तो इसके पहले इनको तिमूरिद्स कहा जाता था और उसके बाद में इनको फिर यूरोपियंस ने आके मुगल कहना शुरू कर दिया। वक्त के साथ में फिर इनका यही नाम जो है फेमस हो गया है। ये कंसेप्ट है जो अपने को ध्यान रखना है। बाकी जिन्होंने मुगल आपका जो डिसेंडेंट थे फादर साइड पर अगर जवाब तिमूर दिया है तो बहुत अच्छी बात है। चले आगे बढ़ते हैं। अब the successor of Babur was, अपने को पता है कि बाबर आया था पहले 1526 में, उसने यहाँ पे पहली बैटल ऑफ पानीपत लड़ी इब्राहिम लोदी के साथ में और उसको हराया था, और उसके बाद में मुगल अंपायर की नींव पड़ी। अब ये छोटा सा अपना कंसेप्ट है जो पता होना चाहिए, नहीं पता था तो मैं आपको बता रहा हूँ ब्रशअप करने के लिए, इसलिए इसको ध्यान रखिएगा कि बाबर 1526 में आया था, लड़ाई झगड़े हुए यहाँ पर, इब्राहिम लोदी को हराया पहली बैटल ऑफ पानीपत में, और उसके बाद में मुगल एम्पायर की नींव पड़ी थी। अब बाबर जो है उसकी मृत्यु हो गई थी 1530 तक। 1530 में बाबर की मृत्यु के बाद में उसका जो बेटा था या उसका जो वंशज था, कौन उसका सक्सेसर बना, हमको इसका जवाब देना है। ऑप्शंस हैं हुमायूं, अकबर, शाहजहां, जहांगीर। अब अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, मगर अगर बिल्कुल अंदाज़ा नहीं है, इतना तो हम जानते हैं कि जो आपका शाहजहां है तो बहुत बाद में आया था और जहांगीर जो है वो अकबर के बाद आया था, अकबर का लड़का था, सलीम कहते थे। तो ये दो ऑप्शंस तो अपने नहीं हो सकते। हुमायूं और अकबर में से कोई एक हो सकता है। अकबर जो है वो हुमायूं का लड़का था, हुमायूं जो है वो सही जवाब है। सबसे पहले कौन आया था? बाबर। बाबर का लड़का कौन था? हुमायूं। हुमायूं को फिर शेर शेर शाह सूरी ने 1530 में ये राजा बना था या बादशाह बना था, दस एक साल इसने रूल किया और उसके बाद 1539 और 1540 में दो लड़ाइयों में लगातार इसको आपका जो शेर शाह सूरी है उसने निपटा दिया। तो उसके बाद में ये ईरान भाग गया था, वहाँ पे फिर ये पंद्रह एक साल तक बैठा रहा, आ, जब तक इसका आ, जब तक आपका यहाँ पे शेर शाह सूरी की मृत्यु नहीं हो गई तब तक। और उसके बाद में फिर ये फिफ्टीन आपका 1555 के आसपास में फिर ये लौट कर आया था 54 55 में। उसके बाद में शेर शाह सूरी की मृत्यु के बाद में इसने फिर से जो है मुगल अंपायर की स्थापना करी यहाँ पे। हालांकि उसके अगले साल इसकी मृत्यु हो गई थी पंद्रह सौ चौवन फिफ्टीन फिफ्टी फोर फिफ्टी फाइव के बीच में। और उसके बाद में फिर अकबर जो है तेरह चौदह साल की उम्र में बादशाह बनता है। तो आपका जो ये तो कंसेप्ट है, अपने को ध्यान रखना है। सवाल का जो जवाब है वो है आपका हुमायूं, मगर जो कंसेप्ट मैं डिस्कस करना चाहता था वो ये है, ये अपने को ध्यान रखना है। चलें अगला, the mother tongue of Mughals was. अच्छा सवाल है, इंटरेस्टिंग सवाल है। मुगल जो है उनकी मदर टंग क्या थी? पर्शियन थी, अरेबियन थी, तुर्की थी या फिर उर्दू थी? इसका जवाब क्या हो जाएगा? मुगलों की जो मदर टंग थी वो आपकी तुर्की भाषा थी, याद रखना इंपॉर्टेंट है। बाद में अकबर के टाइम पीरियड में उन्होंने पर्शियन भाषा को अपनी कोर्ट लैंग्वेज बना दिया था और घर में भी बोलने लगे थे, वो सब अपनी जगह ठीक है। मगर ये जो कंसेप्शन है कि फारसी या फिर पर्शियन जो है वो मुगलों की मदर टंग है, वो गलत है। मुगलों की मदर टंग क्या थी? मुगलों की मदर टंग थी तुर्की भाषा, जो टर्किश लैंग्वेज थी वो उनकी मदर टंग थी। चलें आगे बढ़ते हैं।
Question number fourth, who made Persian as the court language of the Mughal court. इसका जवाब तो मैंने ही आपको थोड़ा देर पहले दे दिया कि मुगल कोर्ट की जो कोर्ट लैंग्वेज है वो पर्शियन थी, वो पर्शियन किसने जो है मुगल लैंग्वेज की मुगल कोर्ट की कोर्ट लैंग्वेज बनाई थी? इसका जवाब है अकबर। अकबर ने पर्शियन भाषा को या फारसी भाषा जो है उसको कोर्ट लैंग्वेज बनाया था या कोर्ट लैंग्वेज के तौर पर उसको अडॉप्ट किया था। इस, ये, इस, इसका जो सही जवाब है अकबर है, याद रखिएगा। Fifth, which of these cities was not the capital of Mughal court. इनमें से कौन सा जो शहर है वो मुगल कोर्ट का कैपिटल नहीं था, यानी कि इनमें से कौन सी जगह जो है वो मुगलों की राजधानी के तौर पर नहीं रही है। इसका जवाब है कलकत्ता। कलकत्ता तो आ, मुगलों के टाइम पीरियड में शहर भी नहीं हुआ करता था, इसको तो अंग्रेज़ों ने जो है डेवलप किया है। ये ईस्ट इंडिया कंपनी का जो है पहले हेडक्वार्टर था, उसके बाद में ब्रिटिश हुकूमत का हेडक्वार्टर रहा है, और बाद में फिर कलकत्ता से जो है 1911 में आपने दिल्ली में अपना कैपिटल शिफ्ट किया था। सबसे पहला जो कैपिटल, अब ये तो खैर कंसेप्ट की बात है, सही जवाब जो है वो कलकत्ता है, ये चीज़ अपने को पता होनी चाहिए, इतना मैं आप लोगों से एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि जब बाबर आया था तो बाबर के पहले इब्राहिम लोदी यहाँ पे रूल कर रहा था, उसका कैपिटल हुआ करता था आगरा। जब बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया या निपटा दिया तो उसके बाद उसने भी जो है अपना कैपिटल आगरा ही रखा था। उसके बाद में अकबर आपका जो हुमायूं आया था उसने भी जो है कुछ वक्त तक आपका आगरा से ही रूल किया। बाद में अकबर ने आपका जो कैपिटल है वो आगरा से फिर फतेहपुर सीकरी शिफ्ट किया, उसके बाद वो वहां से लाहौर चला गया, लाहौर से फिर आपका वापस आ गया, सारी चीज़ें चलती रहीं। एंड उसके बाद में यहाँ से जो कैपिटल है दिल्ली शिफ्ट किया था आपके शाहजहां ने, तो ये इनके अलग अलग कैपिटल रहे हैं। तो दिल्ली हो गया, आगरा हो गया, लाहौर हो गया, ये सब कैपिटल, फतेहपुर सीकरी हो गया, इन्होंने मुगल एम्पायर के कैपिटल के तौर पर काम किया है या उसके तौर पर एक्ट किया है। चलें आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash was a scriptorium where the emperor's collection of manuscripts was preserved. ये जगह जो है वो एक, एक स्क्रिप्टोरियम थी, यानी कि यहाँ पे पांडुलिपियाँ रखी जाती थी और यहाँ पर एम्परर जो है उसकी जितनी भी मैन्यूस्क्रिप्ट्स या जितनी भी पांडुलिपियाँ थी उनको प्रिजर्व किया जाता था। और उसके ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं कि इस जगह का नाम के ऑप्शंस में आपको दिए हुए हैं लाइब्रेरी, किताब खाना, कारखाना और फोर्ट। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा बी, किताब खाना। आप किताब खाना एक स्क्रिप्टोरियम था जहां पर बादशाह की सारी की सारी मैन्यूस्क्रिप्ट्स रखी जाती थी, ये तो एक फैक्ट है। मगर इस बात को, ये इस एमसीक्यू को डालने की वजह ये थी कि आपके साथ में मैं ये चीज़ शेयर करूं यहाँ पे कि भाई आपका जो किताब खाना था, किताब खाने का मतलब लिटरली होता है लाइब्रेरी, यानी कि जहाँ पे किताबों का कलेक्शन रखा जाता है। मगर मुगलों के टाइम पीरियड में किताब खाने का मतलब क्या था? किताब खाने का मतलब था एक ऐसी जगह जहाँ पे किताबों को बनाया जाता था। अब क्योंकि एक ऐसा टाइम पीरियड है जब आपकी किताबें प्रिंटिंग प्रेस में नहीं छपती थी, उनको हाथ से लिखना पड़ता था। मतलब ये कि अगर आपने किताब लिखकर तैयार करी है और आप ये चाहते हैं कि इसकी एक और कॉपी बनाई जाए, तो आपको लिटरली वो पहले से लेके आखिरी पन्ने तक उस किताब को जस का तस लिखना पड़ेगा। उसमें जो भी पेंटिंग्स आपने बनाई थी उनको फिर से जस का तस बनाना पड़ेगा और उसके बाद उनको उसमें इनकॉर्पोरेट करके फिर उसकी बाइंडिंग वगैरह करा के तैयार करना पड़ेगा। तो कहने का लॉजिक ये बनता है, पॉइंट ये बनता है कि किताब खाना बेसिक का, का लिटरल मतलब बनता है लाइब्रेरी या फिर जहाँ पे किताबें रखी जाती हैं। मगर मुगलों के टाइम पीरियड में बात की जाए तो किताब खाना बेसिकली एक स्क्रिप्टोरियम हुआ करता था। एक, एक मैन, एक ऐसी जगह थी जहाँ पर पांडुलिपियों को रखा जाता था या मैन्यूस्क्रिप्ट्स को रखा जाता था और वहाँ पर किताबें बनाई जाती थी, या फिर यूँ बोलूँ कि इनकी कॉपी होती थी, एक के बाद एक जो है उसके कई सारे वर्जन्स वगैरह लिखकर हाथ से तैयार किए जाते थे। ये आपका कंसेप्ट है जो मुझे शेयर करना था इसमें। जिन लोगों को ये चीज़ याद है बहुत अच्छी बात है, जिनको याद नहीं है मैं अभी भी कहूँगा कि आप जाकर मुगल्स का जो किंग्स एंड क्रॉनिकल्स के चैप्टर्स की पूरे पाँच छः वीडियोज़ हैं उनको देख लीजिए, टर्म टू के से की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे और उससे अच्छी आपकी तैयारी हो जाएगी। चले अगला देखते हैं। Which of the following statement is are correct? Jahanara was the daughter of Shah Jahan, Abul Fazl was the prime minister of Akbar, Badshahnama was written by Shah Jahan और Gulbadan Begum was the daughter of Babur. अब हमको ये बताना है कि इनमें से जो है कौन सा आपका स्टेटमेंट सही है, अपने को वो चीज़ पकड़नी है। इसको करने के दो तरीके हो सकते हैं। अब चार स्टेटमेंट हैं, या तो आपको चारों के बारे में नॉलेज होनी चाहिए जिसकी मदद से हम लोग ये बता सकते हैं कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। अब मगर जनरली होता क्या है, इस तरीके के स्टेटमेंट जब आपको मिलते हैं इसमें से इक्का दुक्का स्टेटमेंट्स ऐसे आते हैं जिनका आप, जिनके बारे में आपको नॉलेज होता नहीं है। इस तरीके की परिस्थिति में अगर आपसे ये पूछा गया है कि इनमें से कौन-कौन से स्टेटमेंट सही हैं और आपको ऑप्शंस इस तरह से दिए हैं, तो आप लॉजिक ये पकड़ो कि आप सबसे गलत स्टेटमेंट देख लो कि कौन सा है। इसमें आपको एक स्टेटमेंट जो पक्का पता हो कि गलत है वो ढूंढना पड़ेगा। जैसे बादशाहनामा जो है उसको शाहजहां ने नहीं लिखा था, शाहजहां ने लिखवाया जरूर था मगर आपका इसको लिखा नहीं गया था, उसको जो है उनके द्वारा लिखा नहीं गया था। तो बादशाहनामा को क्योंकि शाहजहां ने लिखा नहीं था, तीसरा स्टेटमेंट गलत है। अब तीसरा स्टेट, आप क्योंकि हमसे ये पूछा गया है कि कौन कौन से स्टेटमेंट सही है, तो तीसरा स्टेटमेंट आपको जहां जहां दिख रहा हो वो सारे के सारे ऑप्शन आपके कटकर अलग हो जाएंगे। तो डी ऑप्शन चला गया, ए ऑप्शन चला गया और आपका सी ऑप्शन चला गया, सिर्फ एक ही ऑप्शन बचा है, that is B option. अब अगर आपको नहीं भी पता है बचे हुए तीन स्टेटमेंट में से कौन सा सही है कौन सा गलत है, तो भी आप जो है इसको लगा सकते हो और आपका बी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो तीन स्टेटमेंट्स हैं वो सही हैं, इनको अपने को याद भी रखना है। अगर ये सवाल आ गया या फिर इस तरीके के लॉजिक्स आ गए तो अपने को ध्यान रहना चाहिए। पहला क्या, शाहजहां की लड़की का नाम क्या था, जहां आरा, या फिर जहां आरा किसकी लड़की थी, शाहजहां की बेटी थी। दूसरा, अबुल फजल जो थे अकबर के प्राइम मिनिस्टर थे। तीसरा जो है कि आपका गुलबदन बेगम जो थी वो बाबर की डॉटर थी, यूं बोल सकता हूं कि हुमायूं की बहन थी, या फिर यूं बोल सकता हूं कि अकबर की बुआ थी। और उन्होंने बाकायदा जो है अपने पिताजी की बायोग्राफी वगैरह लिखवाने में हेल्प ली है। और बाबर की जो आपके मेमोयर्स वगैरह थे उनका तुर्की से फारसी में अनुवाद वगैरह करवाने में गुलबदन बेगम का काफ़ी योगदान माना जाता है। चले आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, dash showing of the emperor to the public from palace balcony, यानी कि आपका जो महल है, महल में जो आपकी बालकनी है वहां से खड़े होकर अगर आप पब्लिक को अपना शो ऑफ कर रहे हो, पब्लिक को खड़े होकर दर्शन वगैरह दे रहे हो, तो उसको क्या बोला जाता था, इसका हमको नाम बताना है। एक ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं, झरोखा दर्शन, अनकोन दर्शन, दृष्टि दर्शन और चश्मे दर्शन। इसका जवाब क्या हो जाएगा, झरोखा दर्शन। क्या होता था इसमें, अब झरोखा दर्शन तो खैर जवाब हो जाएगा, मगर लॉजिक पे थोड़ा या कंसेप्ट पे बात करते हैं।
कंसेप्ट क्या है कि बादशाह जब है अपना दिन सूर, आपका सूर्योदय के साथ में शुरू करता था, अपनी जो भी प्रेयर्स वगैरह करनी है कर करा के वो एक घंटे के लिए अपनी बालकनी में आता था और वो हाथ वाथ हिला के अभिवादन स्वीकार कर रहा है अपनी जो जनता है उनका, और लगभग घंटा भर जो है वो उनका अभिवादन स्वीकार करता था। बालकनी को इस तरह से बनाया गया था कि वो ईस्ट को फेस करती थी, यानी कि उगते हुए सूरज की सारी की सारी जो रोशनी है वो बादशाह के ऊपर पड़ती थी और वहाँ से फिर वो लोगों का अभिवादन कर रहा है, वो सारी चीज़ें कर रहा है। इसको झरोखा दर्शन कहा जाता था। ये जो झरोखा दर्शन है ये अकबर के द्वारा शुरू करवाया गया था। लॉजिक ये था कि लोगों के मन में बादशाह का एक्सेप्टेंस बढ़ेगा और अथॉरिटी जो है उसकी वो ज़्यादा अच्छे से जो है बैठेगी। इसके बाद में फिर वो अपना जो भी चाय नाश्ता करना है कर करा के फिर वो दीवाने आम लगाता था, दीवाने आम चलता था। उसके बाद में थोड़ा सा कुछ वक्त मिलता था उसे अपने लिए लंच वगैरह करके फिर वो दीवाने खास लगाया करता था। दीवाने खास के बाद में फिर वो अपनी इवनिंग वगैरह स्पेंड किया करता था। तो एक लंबा चौड़ा जो एम्परर का शेड्यूल के नाम से हमने टॉपिक पढ़ा था उसमें ये चीज़ आई थी, उसमें हमने उसको देखा था। जो लोग इसको रिकॉल कर पाएँ बहुत अच्छी बात है, जिनको पूरा एम्परर का शेड्यूल ध्यान है बहुत अच्छी बात है, डिस्क्राइब करने के लिए आया तो आप लिख पाओगे। जिनको नहीं अंदाज़ा है कि एम्परर शेड्यूल में क्या क्या हुआ था उनके लिए मैं बोलूँगा कि आप लोग भाई जाकर जो है उस वीडियो को देखिए जो एम्परर शेड्यूल के नाम से, बाकायदा एम्परर शेड्यूल के नाम से वो वीडियो डाला गया है किंग्स एंड क्रॉनिकल्स की जो पूरे आपके पाँच सात लेक्चर्स हैं उसमें, तो आपको वो देखने के लिए मिल जाएगा। वहाँ से आप उसको देखिए, उसके बाद आप इसका जवाब और इस पर्टिकुलर एम्परर का जो शेड्यूल था उसकी क्रोनोलॉजी आप अच्छे से याद रख पाओगे और अगर एग्जाम में आ गई तो फिर आप उसका जवाब दे पाओगे। अगला, the term Mughal was first, uh, was used for Timurid rulers in sixteen century by. अब इसका जवाब मैंने आपको जब पहला दूसरा न्यूमेरिक आपका जो uh, मैं सवाल करवा रहा था तब जवाब दिया था कि मुगल अपने आप को मुगल नहीं बोलते थे। मुगल अपने आप को क्या बोलते थे? मुगल अपने आप को तिमुरिद रूलर्स के नाम से बोलते थे। इनको सोलहवीं शताब्दी से मुगल बोलना शुरू किया था यूरोपियंस ने और उसके बाद ये नाम जो है काफ़ी ज़्यादा फेमस होता चला गया। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का वो हो जाएगा बी, यूरोपियंस। अगला, Gulbadan Begum was the author of. अभी आपको बताया कि गुलबदन बेगम जो थी वो कौन थी? बाबर की लड़की थी, हुमायूं की बहन थी, अकबर की बुआ थी। इसने क्या किए थे? दो काम किए थे। पहला, अपने जो पिता बाबर थे उनकी जो तुर्की भाषा में लिखी गई मेमोयर्स या फिर उनकी जो आत्मकथा या जीवनी थी उस जीवनी को या उन मेमोयर्स वगैरह को इसने फारसी में अनु, अनुवाद करवाया था, जिसका नाम रखा गया था बाबरनामा। लिखा नहीं था, अनुवाद कराया था, याद रखिएगा। और दूसरा, हुमायूं की जो पूरी रामकथा थी उसको उन्होंने लिखकर उसको उन्होंने लिखा था और उसको बोला गया था हुमायूं नामा। तो जवाब क्या हो जाएगा इसका? हुमायूं नामा जो है वो गुलबदन बेगम ने लिखवाई थी एंड ए जो है वो सही ऑप्शन हो जाएगा। चलें अगला देखते हैं। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। Who among the following was Governor General of Bengal when permanent settlement was introduced? बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। जब अपन लोगों ने बाकायदा कॉलोनिज्म एंड कंट्री साइड के बारे में बातचीत करी थी तो मैंने आपको फोटो दिखा के बताया था कि कौन बंदा है और उसने परमानेंट सेटलमेंट इंट्रोड्यूस करने के अलावा और क्या क्या किया था। तो खैर सवाल पे आते हैं।
कि गवर्नर जनरल कौन था बंगाल का जब परमानेंट सेटलमेंट को इंट्रोड्यूस किया गया? इसका जवाब क्या है? लॉर्ड कॉर्नवालिस जो थे वो आपके गवर्नर जनरल थे जब आपका बंगाल में परमानेंट सेटलमेंट इंट्रोड्यूस किया गया। अब आपके लॉर्ड कॉर्नवालिस ने ज़िंदगी में दो ही बड़े बड़े काम किए थे। पहला काम ये था कि अमेरिका में जब वॉर हुआ था इंडिपेंडेंस का, और जब जॉर्ज वॉशिंगटन की लीडरशिप में अमेरिकियों ने अंग्रेज़ों के खिलाफ जंग छेड़ दी थी, तब अंग्रेज़ों की जो फोर्सेज वगैरह थी उनके कमांडर इन चीफ कौन हुआ करते थे? उनके कमांडर इन चीफ हुआ करते थे लॉर्ड कॉर्नवालिस। और ये अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हार कर आए थे, यानी कि जॉर्ज वॉशिंगटन ने इनकी फोर्सेज को हरा दिया था। वहाँ पर इन्होंने बाकायदा सरेंडर किया था और उसके बाद में ये इंग्लैंड लौट कर आए थे। और उसके बाद फिर अमेरिका की जो तेरह कॉलोनीज थी वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका बन गए इन सारी चीज़ें। जब ये इंग्लैंड लौट कर आए तो उसके बाद में फिर कुछ वक्त तक वहाँ पे रहे, उसके बाद इनको हिंदुस्तान गवर्नर जनरल बना के भेज दिया गया था। तो गवर्नर जनरल के तौर पर फिर यहाँ पर इन्होंने बंगाल में परमानेंट सेटलमेंट इंट्रोड्यूस किया। तो लॉर्ड चार्ल्स कॉर्नवालिस ने ज़िंदगी में से दो ही बड़े बड़े काम किए थे। अमेरिकन वॉर जो है वो हार कर आए थे, war of American independence, George Washington के सामने सरेंडर किया था, और दूसरा बंगाल में परमानेंट सेटलमेंट इंट्रोड्यूस किया था। याद रखिएगा, इसके अलावा इनकी ज़िंदगी में और कुछ ऐसा नहीं है जो याद रखा जाए या जिसके लिए इन्हें याद रखा जाता हो। अगला देखते हैं question number twelve, when did permanent settlement came into operation. अभी आपको मैंने बताया कि 1793 में परमानेंट सेटलमेंट जो है उसको लागू किया गया था। इस पर ज़्यादा बहस मुबाहिसे की ज़रूरत ही नहीं है। अगला question, the fifth report was submitted to the British parliament in, जो फिफ्थ रिपोर्ट है वो ब्रिटिश पार्लियामेंट को कब सबमिट की गई थी? इसका जवाब भी है 1813 में की गई थी। फिफ्थ रिपोर्ट 1813 में ब्रिटिश पार्लियामेंट में सबमिट की गई। और ये सवाल, ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि कब की गई, ये पता होना चाहिए, मगर इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि फिफ्थ रिपोर्ट में था क्या। तो फिफ्थ रिपोर्ट बेसिकली अंग्रेज़ों के टाइम पीरियड में या ईस्ट इंडिया कंपनी के टाइम पीरियड में अब जो बंगाल था उसमें उनका जो मैल एडमिनिस्ट्रेशन हो रहा था, वो किस तरीके से मिस गवर्नेंस कर रहे थे बंगाल की और किस तरीके के अत्याचार वहाँ की लोकल पॉपुलेशन पे कर रहे थे, उसको लेकर एक रिपोर्ट बनाई गई थी और वो ब्रिटिश पार्लियामेंट में रखी गई थी, उसको फिफ्थ रिपोर्ट बोला जाता है। तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात क्या है, जिन लोगों को नहीं पता उनके लिए बता रहा हूँ और फिर बोल रहा हूँ, फिफ्थ रिपोर्ट के नाम से आपको एक लेक्चर मिल जाएगा टर्म टू की प्लेलिस्ट में class 12th history की, जाकर देखिए, उसे डिटेल में डिस्कस किया है मैंने। फिफ्थ रिपोर्ट 1813 में ब्रिटिश पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस हुई थी। खास बात नहीं है काम की, काम की बात यह है फिफ्थ रिपोर्ट एक आपका एडमिनिस्ट्रेटिव, आपका ब्रिटिशर्स का जो या ईस्ट इंडिया कंपनी का बंगाल में जो मैल एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह चल रहा था, जो चीज़ें ठीक नहीं चल रही थी, उसको लेकर बनाई गई रिपोर्ट है, जिससे हमको अंदाज़ा मिलता है, जिससे हमको समझ में आता है कि किस तरीके की चीज़ें वहाँ पर हो रही थी उस वक्त में, और उसका काफ़ी क्रिटिसाइज किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट मानी जाती है। इसकी मदद से उस टाइम पीरियड में जो भी अंग्रेज़ों का टाइम, आपका जो भी आ, का, काम वगैरह चल रहा था, उसका एक अच्छा एनालिसिस हमको मिलता है। अगला, the Pahadiyas regularly raided the plains where they settle, where the settled agriculturist lived. Identify the possible cause from the following for their raids. अब जो पहाड़िए थे ये लगातार आपके मैदानी इलाकों के उन जगहों पर रेड करते थे जहां पर आपका आपका जो सेटल्ड एग्रीकल्चर करने वाले रहते थे, यानी कि एक ही जगह पर रहकर एक ही ज़मीन को बार बार जोतने वाले जो किसान रहते थे उनकी जमीनों पर जो है बड़े लेवल पर पहाड़िए हमला किया करते थे या रेड किया करते थे। अब अपने को उन रेड्स का पॉसिबल कारण बताना है। पहला ऑप्शन है these raids were necessary for the survival for survival in years of scarcity. दूसरा, they wanted to assert power over settled communities. तीसरा, they try to negotiate political relations with outsiders. चौथा, ऑल ऑफ द अबो। तो ये इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा ऑल ऑफ द अबो या फिर डी ऑप्शन। ये बात सही है कि जब कभी अकाल पड़ता था या स्कैरसिटीज रहती थी तब पहाड़ियों को अपने आप को सस्टेन करने के लिए आपके जो सेटल्ड एग्रीकल्चरिस्ट हैं इनके इलाकों में रेड करना पड़ती थी। दूसरा यह है कि वो इस तरीके की रेड करके सेटल्ड कम्युनिटीज को जो है अपनी पावर वगैरह का भी जो है एहसास कराया करते थे कि भाई देखो यहाँ पर हम लोगों की चलती है और तुम्हें हमारे हिसाब से रहना पड़ेगा। तीसरा, वो निगोशिएट करना चाहते थे पॉलिटिकल रिलेशंस आउटसाइडर्स के साथ में। ये सब कर कर वो बेसिकली राजमहल हिल्स के पेरीफेरीज में रहने वाले जो बाहर के लोग थे उनके साथ में ये बताना चाहते थे कि देखो यहाँ पर रहना है तो उसके लिए हमारी शर्तें मानना पड़ेंगी और हमारे हिसाब से चलना पड़ेगा, क्या तुम कर सकते हो और क्या नहीं कर सकते, वो सारी चीजें हम लोग ये सारी हरकतें कर कर निगोशिएट कर रहे हैं। अगर नहीं मानोगे तो हम लोग ये रेट्स वगैरह लगातार करते रहेंगे। तो ये तीनों ऑप्शन आपके सही है, ये बात बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 14 का जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला, Which of the following people came to Bengal in 1780s? इनमें से कौन से लोग हैं जो बंगाल में 1780 के आसपास में आए थे? इसका सही जवाब क्या है? संथल जो है बंगाल में 1780 के आसपास आए थे। अब कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, राजमहल हिल्स में ये 1800 के बाद में इंट्रोड्यूस हुए हैं, 1780 के आसपास में 1785, 1790 तक जो है बंगाल में आके रहने लगे थे। तो बंगाल में फिर जब ये रहने लगे तब अंग्रेजों को लगा कि इनका अच्छा इस्तेमाल हो सकता है। पहाड़ियों के साथ अंग्रेजों की बन नहीं रही थी। उसके बाद अठारह के आसपास में, अठारह सौ एक, अठारह सौ अठारह सौ तीन के आसपास में, 1801, 1802, 1803 के आसपास में फिर इनको आपने इंट्रोड्यूस करवाया था राजमहल हिल्स में, और उसके बाद इनकी और पहाड़ियों की लड़ाई हुई और फिर वो लंबी चौड़ी कहानी है, इसके बारे में हम लोगों ने डिटेल में बात कर रखी है। जिन्होंने नहीं देखी है उनके लेक्चर्स आप जाके देखिए, आपको कॉलोनिज्म एंड कंट्री साइड में बाकायदा डिटेल में इसके बने हुए लेक्चर्स मिल जाएंगे। चले आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, identify the name of the person considering the following statement. अब अपने को एक बंदा है उसके नाम को आइडेंटिफाई करना है, उसके बारे में कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं उसकी मदद से। तो पहले स्टेटमेंट पढ़ते हैं। He was a physician who came to India and served in Bengal Medical Service from 1794 to 1815. दूसरा, for few years he was the surgeon of Governor General of India Lord Wellesley. तीसरा, during his stay in Calcutta he organized a zoo that became the Calcutta Alipore Zoo. चौथा, he was also in charge of the botanical gardens for a short period. अब ये चार स्टेटमेंट के बेसिस पे अपने को ये बताना है उस बंदे का नाम क्या है। ऑप्शन दिए हुए हैं Francis Buchanan, Charles Cornwallis, William Hodge और नन ऑफ द अबो। <clears throat> अब यहाँ पर आ, ये आ, ये जो आपके ऑप्शंस वगैरह हैं हमने इनके बारे में बातचीत करी थी। पहले तो चलो अपने को अगर नहीं पता है तो अपन लॉजिक के बेसिस पे खेलने की कोशिश करते हैं। अगर ये चार ऑप्शंस हैं इसमें से नन ऑफ the above एक ऑप्शन हो सकता है, विलियम हॉज, चार्ल्स कॉर्नवालिस और फ्रांसिस बुकैनन। चार्ल्स कॉर्नवालिस इसलिए नहीं हो सकता कि ये बंदा तो खुद गवर्नर जनरल रहा है, अभी अपन लोगों ने बातचीत करी। अब आपके पास में तीन ऑप्शंस बचते हैं। इसमें अब अपन लोगों ने पढ़ रखा है कि ये जो बंदा था इसका नाम था फ्रांसिस बुकैनन। ये आपका बंगाल मेडिकल सर्विस में एक फिजिशियन के तौर पर आया था। कुछ वक्त तक ये लॉर्ड वेलेजली का सर्जन रहा। इसने कलकत्ता जू जो है ऑर्गेनाइज कराया। यहाँ पे इसकी आपकी ऑर्गेनाइजिंग एबिलिटी देखकर फिर इसको आपका राजमहल हिल्स में भेजा गया सर्वे वगैरह के लिए, और इसको आपका बॉटनिकल गार्डन्स वगैरह का भी जो है इंचार्ज दिया गया था। तो क्वेश्चन नंबर 16 जो है इसका सही जवाब हो जाएगा फ्रांसिस बुकैनन। अगला, identify the section of people. By the early 19th century they had acquired vast areas of land. They controlled local trade. They involved in money lending, exercised immense power over the poorer cultivators of the region. They mainly lived in villages and had direct control over the poor villages. इसका जवाब अब ज़्यादा इसमें डिस्कस करने की ज़रूरत ही नहीं है, जोतेदार हैं। जब जमींदारी कमज़ोर पड़ने लगी और अंग्रेजों ने जब जमींदारी सिस्टम को कमज़ोर करना शुरू किया, तब जोतेदारों का जिस तरीके से राइज हुआ था उसमें ये सारी की सारी कैरेक्टरिस्टिक्स उनमें निकल कर आती थी। डिटेल में मैंने जब राइज ऑफ जोतेदार के नाम से एक आपका एक पूरा का पूरा लेक्चर है, 25 मिनट का है, उसमें इसको डिस्कस किया है। बाकायदा आपकी कुछ फनी तस्वीरें वगैरह भी डाली हैं जिसमें जैकी श्रॉफ को अपन लोगों ने जोतेदार माना है और नाना पाटेकर को अपन लोगों ने इसमें जमींदार माना है और उनकी उनकी मदद से अपन ने इसको एक कॉमिक तरीके से पढ़ा था। वो आप अच्छे से जाकर देख सकते हैं, उसमें ज़्यादा डिटेल में मैंने इस चीज़ को डिस्कस किया है, इसमें ज़्यादा कुछ डिस्कशन के लिए है नहीं। ये सारी कैरेक्टरिस्टिक्स आपको जोतेदार में देखने को मिल रही थी और इन्होंने जमींदार जो है उनकी अथॉरिटी को विलेजेस में अच्छे से जो है चैलेंज कर रखा था। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं। चूज द इनकरेक्ट पेयर. अब अपने को यहाँ पर इनकरेक्ट पेयर जो है उसको चूज करना है। आपको चार नाम दिए हुए हैं और उनके साथ में चार जुड़ी हुई बातें दी हुई हैं। अब अपने को ये बताना है इनमें से कौन सी चीज जो है सही है, कौन सी चीज जो है वो गलत है। देखते हैं। सबसे पहले अपन लोग वो देख लेते हैं जो अपने को पक्का पता है कि सही है। चार्ल्स कॉर्नवालिस और परमानेंट सेटलमेंट, ये बात तो सच है, 1793 में आया था। इसी तरीके से आपका आ, जो क्या बोलते हैं सिद्धू मांझी जो है उसने संथल रेबेलियन कराया था, ये बात भी सच है। राजा मेहताब चंद जो है वो बर्दवान के राजा थे, ये बात भी सच है। ये जो फ्रांसिस बुकानन है ये आपका पुर्तगाली ट्रैवलर नहीं था, ठीक है जी। इसके भी थोड़ा देर पहले अपन लोगों ने ये ऑप्शन देखा है। फ्रांसिस बुकानन कौन है, वो ये आपका ये उसकी ये सारी कैरेक्टरिस्टिक्स थी और उसने राजमहल हिल्स का सर्वे वगैरह करके इसका मैप वगैरह बनाया था। तो इसका जो सही जवाब है वो क्या हो जाएगा अपने को, क्योंकि इनकरेक्ट पेयर चूज करना है, फ्रांसिस बुकानन जो है वो पुर्तगाली ट्रैवलर नहीं था। इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 18 का वो हो जाएगा इनकरेक्ट पेयर जो है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है या फिर टर्म, ये छठ, तीसरा वाला है। चूज द करेक्ट पेयर। अब आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और उसके चार साल लिखे हुए हैं, अब अपने को सही पेयर जो है वो चुनना है। East India Company acquires Diwani of Bengal 1764, नहीं गलत है, 1765 में दीवानी मिली थी, 1764 में बैटल ऑफ बक्सर लड़ा था इन लोगों ने, जिसके बाद इनको दीवानी मिली है। दूसरा है regulating act pass by the British parliament 1774, ये भी गलत है, 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट पास हुआ था, पास हुआ था। तीसरा परमानेंट सेटलमेंट इन बंगाल, थोड़ी देर पहले ही बताया कि 1793 में आया था। और लास्ट है संथल रिवोल्ट 1880, 1855 से 56, ये आपका अठारह सौ सत्तावन की रिवोल्ट के जस्ट पहले हुआ था, तो ये ऑप्शन आपका सही है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 19 का वो हो जाएगा option number D, that is ये ऑप्शन सही है, बाकी सारे इसमें गलत आ रहे हैं। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं। Identify the person associated with Santhal rebellion, when did the Santhal rebellion took place. तो अब अपने को इस बंदे को जो है आइडेंटिफाई करना है, संथल रेबेलियन से जुड़ा हुआ बंदा है, और अपने को यह भी बताना है कि संथल रेबेलियन कब हुआ था। जस्ट अभी आपको इसके पहले बताया कि संथल रेबेलियन 1855 से 56 के बीच में हुआ था, मतलब वो ऑप्शन पकड़ लो। अगर आपको इस बंदे का नाम नहीं भी पता है तो कम से कम इतना तो है कि 1855-56 जिस जिसमें दिख रहा है वो ऑप्शन सही है, यानी कि या तो ये ऑप्शन सही है या फिर ये सही है, ये दोनों ऑप्शन गलत हो जाएंगे। अब सिद्धू मांझी या तो सही ऑप्शन है या कानू मुंडा जो है वो सही ऑप्शन है। अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा कि संथल रेबेलियन के साथ में एक बंदे का नाम आया है, वो है आपका, ये आपका संथल रिवोल्ट जो है 1855-56 में हुआ था, एंड ये जो आपका संथल रेबेलियन है इसके साथ में जनरली लीडरशिप के तौर पर एक बंदे का नाम जो है वो जोड़ा जाता है, वो है सिद्धू मांझी। तो 1855-56 में रिवोल्ट हुआ था और सिद्धू मांझी जो है उसने सारा काम करवाया था। ये बंदा जो है आपका सिद्धू मांझी है, इसके लीडरशिप जो है इसमें आपका संथल, आपका जो ये संथल रिबेलियन है वो हुआ था। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलें आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, इसमें पूछा गया है in which of the following places the sepoy mutiny broke out on tenth May 1857। अब इन हमको ये पूछा गया है कि भाई चार जगहों के नाम आपको बताए दे रहे हैं, इसमें अब आपको ये बताना है कि जो सिपाहियों की म्यूटिनी थी, जो सिपाहियों में आपकी रिवोल्ट हुई थी, वो कहाँ पर शुरू हुई थी, जो बाद में जाकर फिर आपका war of first war of independence बन गया था। 10 मई 1857 को कहाँ पर जो है सिपाहियों की ये रेबेलियन या रिवोल्ट शुरू हुई थी। पहला ऑप्शन है बैरकपुर, दूसरा है मेरठ, तीसरा है कानपुर और चौथा है दिल्ली। तो इसको तो हम लोगों ने डिटेल में पढ़ा था, हमारा जो Chapter है Rebels and the raj, उसके पहले लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कशन में बात करी थी कि सिपाहियों की जो ये म्यूटिनी है 10 मई 1857 को मेरठ में शुरू हुई थी। पहले ये आपका इन्फेंट्री में हुई, इन्फेंट्री से फिर ये कैवलरी में फैली, कैवलरी से पूरी की पूरी छावनी, छावनी के बाद में फिर मेरठ का जो शहर है वहाँ फैल गई, मेरठ के शहर के बाद में फिर मेरठ के आसपास के जो गांव के लोग थे वो भी आ गए और अल्टीमेटली सुबह शुरू हुई थी, शाम होते होते पूरा का पूरा मेरठ अंग्रेजों के हाथ से निकल गया। उसके बाद में फिर ये लोग दिल्ली चले गए और फिर वो पूरी की पूरी रेबेलियन जो है वो म्यूटिनी में कन्वर्ट हुई थी। वो सारी चीज़ें हम लोगों ने बात कर रखी थी। तो ये वाला जो आपका ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर 21 का जो सही ऑप्शन है वो है आपका B option, that is Meerut. चले अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22।
Which of the following issues did not contributed in spread of revolt of 1857? इनमें से कौन सा जो मसला है उसने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को फैलने में मदद नहीं की थी? ध्यान से सुनिएगा, इसमें अपने को क्या बताना है, इनमें से कौन सा मैटर या कौन सा फैक्टर था जिसके कारण अठारह सौ सत्तावन या फिर 1857 की जो रिवोल्ट हुई है उसके फैलने में मदद नहीं मिली थी। नॉट की बात की गई है, ये नहीं पूछा गया कि किसने फैलाने में मदद करी है, किसने फैलाने में मदद नहीं करी है। देखते हैं, पहला है इशू ऑफ कार्ट्रिजेस, दूसरा है convergence of Indians to Christianity, तीसरा है mixing of bone dust in flour और चौथा है डिसऑनरिंग हिंदू वुमेन। कार्ट्रिजेस का इशू तो भाई वो आपका मेन इशू था, उसके चक्कर में तो फिर वो सिपाहियों ने जो है पूरा का पूरा रिवोल्ट शुरू किया जो था, वो तो इमीडिएट कॉज था कि हमारे को ये लगता है कि कार्ट्रिजेस के ऊपर गाय या सुअर का मांस या चर्बी चढ़ी हुई है तो हम उसको दांत से यूं नहीं काटेंगे, नहीं तो हमारी कास्ट या रिलीजन खत्म हो जाएगा। इस बात पे लेके फिर अनुशासनात्मक, अनुशासनात्मक कार्रवाई हुई थी और उसके बाद में फिर आपका आ, रिवोल्ट वगैरह शुरू हुई। तो ये कार्ट्रिजेस का जो इशू है ये तो सही, ये तो ऑप्शन था, हो नहीं सकता क्योंकि हम अपने को ये, ये तो एक फैक्टर था जिसके कारण जो है, ये तो एक फैक्टर था जिसके कारण जो है आप मान सकते, ये तो एक फैक्टर था जिसके कारण रिवोल्ट हुआ था। दूसरा, convergence of Indians to Christianity, ये बात भी काफी बड़े लेवल पर जो है चल रही थी। ईसाई मिशनरी जिस तरीके की हरकतें अंग्रेजों के प्रोटेक्शन में कर रहे थे उससे भी लोगों के अंदर रो, रोष था और वो बहुत ज़्यादा गुस्सा था। तीसरा, mixing of bone dust and flour, ये बात भी खूब उड़ाई गई थी कि आपको जो खाने का आटा मिलता है इसमें इन्होंने हड्डियों का चूरा मिला रखा है, तो ये बात भी जो है एक फैक्ट था, इस बात का भी जो है काफ़ी अफवाहें उड़ती थी। चौथा, डिसऑनरिंग हिंदू वुमेन, कि हिंदू महिलाओं के साथ में बेअदबी की जा रही है, इस तरीके की कोई घटना नहीं थी। महिलाओं के साथ में अत्याचार इन जनरल कहीं पे कुछ हुआ हो रिवोल्ट या म्यूटिनी के वक्त में तो उसके बारे में हमारे पास प्रमाण होंगे, पढ़ाया नहीं जाता हो तो वो एक अलग बात है, मगर ऐसा कहीं स्पेसिफिक नहीं था कि आपने हिंदू वुमेन्स को जो है स्पेसिफिकली उनको टारगेट कर कर उनकी बेअदबी करी थी, ऐसा कुछ नहीं था। तो क्वेश्चन नंबर 22 का जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलें अगला, अगला क्वेश्चन देखते हैं। The rebel proclamation in 1857 repeatedly appealed to all sections of the population. अब जो रेबल प्रोक्लेमेशन था जो अठारह सौ सत्तावन में किया गया था, यानी कि जो आपने आपके रेबल्स थे उन्होंने जो घोषणा पत्र जारी किया था अठारह सौ सत्तावन में, उसने समाज के या सोसाइटी के हर एक जो सेक्शन या हर एक तबके की पॉपुलेशन से अपील करी थी। आगे, Which of the following was not an objective of the revolt of 1857? अब इसमें से कौन सा जो है 1857 के रिवोल्ट का ऑब्जेक्टिव नहीं है? पहला विजन ऑफ यूनिटी, दूसरा सर्च फॉर अल्टरनेटिव पावर, तीसरा to revive Islamic rule and चौथा attacking every symbol of British rule. तो ये एक बात है कि रेबल्स फिर से इस्लामिक रूल को रिवाइव करने के लिए नहीं लड़ रहे थे, या फिर एक इस्लामिक रूल लागू हो जाए, शरिया लागू कर दिया जाए, जाजिया लगा दिया जाए फिर से आपके जो नॉन मुस्लिम आपके सब्जेक्ट्स वगैरह हैं उनके ऊपर, इस तरीके की चीज़ें नहीं होने, होने वाली थी, या रेबल्स कम से कम इसके लिए लड़ाई नहीं लड़ रहे थे। मुगल बादशाहत अगर लाने के लिए लड़ भी रहे थे तो उसमें ये नहीं था कि आप जो है शरीयत वगैरह ला दोगे ऑल that, क्योंकि इस्लामिक रूल का मतलब होता है शरिया का एप्लीकेशन इन सारी चीज़ें, तो उस सब के लिए जो है वो लड़ाई झगड़े नहीं हो रहे थे। लड़ाई झगड़े हो रहे थे कि अंग्रेज़ों को हटा के फिर से अपना जो पुरानी व्यवस्था थी उसको हम लोग हासिल करेंगे या उसी तरीके से हम लोग अपना सिस्टम वगैरह चलाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर थर्ट, अ, 23 में हमसे पूछा यह है कि इसमें से कौन सा जो है वो रिवोल्ट का ऑब्जेक्टिव नहीं था। तो आपका जो सी ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, ये कि इस्लामिक रूल का रिवाइवल जो है वो आपका, अ, 1857 की रिवोल्ट का ऑब्जेक्टिव नहीं था। चले अगला देखते हैं। Under the leadership of Governor General Lord William Bentinck, the British adopted policies aimed at reforming Indians. Which of the following policies the British had taken? Governor General हुआ करते थे एक लॉर्ड विलियम बेंटिक। इनकी लीडरशिप में अंग्रेजों ने कुछ पॉलिसीज अडॉप्ट करी थी जिसके तहत वो हिंदुस्तानियों को रिफॉर्म करना चाहते थे। ठीक है जी। Which of the following policies the British has taken? अब अपने को ये बताना है कि इनमें से कौन सी पॉलिसी जो है अंग्रेजों ने ली थी जिससे कि, जिसकी मदद से वो हिंदुस्तानियों को जो है रिफॉर्म करने के मूड में थे। चलें देखते हैं। पहला, इंट्रोड्यूसिंग वेस्टर्न एजुकेशन। ये बात तो सच है, वेस्टर्न एजुकेशन इन लोगों ने लाए थे ये लोग, और उसकी मदद से ये चाहते थे कि हिंदुस्तानियों को वेस्ट का जो साइंस और आर्ट्स है वो पढ़ाया जाए तो इन भाई लोगों के दिमाग खुलेंगे और उसके बाद में ये लोग हमारी तरह मॉडर्न हो जाएंगे। उस वक्त तक इनकी एक सोच थी, अब ये सही थी गलत थी मैं उसमें नहीं जा रहा, बट यस ये बात सच है। ये जो है एक, अ, कह सकते हैं कि पॉलिसी थी जिसको उठाया गया था। अगला, by establishing laws to abolish sati and permit the remarriage of Hindu widows, ये बात भी सच है, ये दोनों काम हुए थे। आपका पहले 1829 के, 1829 के आसपास में सती बैन हुई थी और उसके बाद में 1854-55 के आसपास में शायद आपका हिंदू वुमेन्स का जो है रीमैरिज का एक्ट वगैरह पास हुआ था, तो ये बात भी सही है। तीसरा, by establishing English medium schools, college, universities, universities which taught western science and the liberal art, तो ये तो पहले वाले पॉइंट को कॉम्प्लीमेंट करने वाली बात है। अब आप वेस्टर्न एजुकेशन दोगे तो उसी तरीके के कॉलेज और स्कूल भी खोलोगे, तो ये बात भी सच है। तो चौथा ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबो। तो ट्वेंटी फोर्थ में अपने को क्योंकि पूछा यह गया है कि अंग्रेजों ने कौन-कौन सी पॉलिसीज अपनाई थी हिंदुस्तानियों को रिफॉर्म करने के लिए, सारी पॉलिसीज अपनाई थी, तो डी ऑप्शन जो है वो आपका सही हो जाएगा। चले अगला देखते हैं। Find out from the following pairs which one is correctly matched. अब अपने को इस पेयर में से देखकर यह बताना है कि इसमें से सही जो है मैच कौन सा है। पहला है relief of Lucknow, Joseph Noel Paton. दूसरा है in memoriam Thomas Jones Barker. तीसरा है the clemency of Canning, a journal named Punch. And चौथा है the Jewish bride, Paul Cezanne. अब अपने को यहाँ पर बेसिकली चार पेंटिंग्स दे रखी हैं और उनके पेंटर्स के नाम बताएं और आपको बताना है कि कौन सा जो है वो करेक्टली मैच्ड है। इसका सही जवाब है the clemency of Canning, a journal named Punch, ये सही है। देखिए यहाँ जब आपका कैनिंग भाई ने बोला था कि ये जो अपना रेबेलियन वगैरह चल रहा है, कैनिंग कौन था? जिस वक्त आपका रेबेलियन वगैरह हो रहा था उस वक्त में आपका गवर्नर जनरल था और बाद में फिर ये पहला वाइसरॉय बना हिंदुस्तान का 1858 में। तो जब रेबेलियन बहुत बड़े लेवल पर चला और उसके बाद अंग्रेजों ने काउंटर अटैक कर कर उसको दबाया, तो उसके बाद में फिर वही हिंसा और प्रतिहिंसा बहुत हुई है। लगभग 1 लाख के करीब लोग इसमें मारे गए थे पूरे नाटक में। तो कैनिंग को जब लगा कि फाइनली अंग्रेजों का रूल अब स्थापित हो गया, उसके बाद भी जब अंग्रेज जो हैं बदले लिए जा रहे थे, जब ये हालत आ गई थी कि दिल्ली से मेरठ के हर एक पेड़ से अपने लाशें लटकाना शुरू कर दी थी लोगों को दिखाने के लिए कि ये करेंगे तुम्हारे साथ अगर रिवोल्ट करोगे आगे से। इस तरीके की चीज़ें होना लग, होने लगी। तो कैनिंग ने बोला कि थोड़ा सा रहमदिली दिखाने की ज़रूरत है, इससे हम शायद उन सिपाहियों का दिल फिर से जीत सकें जिन सिपाहियों ने हमारे खिलाफ किसी वजह से रेबेलियन किया। इस बात को लेकर एक सटायर करने वाली पत्रिका हुआ करती थी जिसका नाम था पंच। उसने कैनिंग की इस तरीके की एक तस्वीर छापी थी जिसमें कैनिंग एक बड़े आप जनरस पिता की तरह हैं और ये जो सिपाही है उनके बेटे की तरह है, जिसके हाथ में एक हाथ में आपका डैगर है, एक हाथ में तलवार है, दोनों से खून टपक रहा है और उसके सर पर उन्होंने हाथ रखा है और वो उसको जो है रहम दिली दिखाने की बात कर रहे हैं। इस तरीके का एक सटायर करता हुआ कैनिंग के ऊपर उन्होंने एक आपका फोटोग्राफ छापा था। तो ये जो जर्नल था इसका नाम था पंच। रिलीफ ऑफ लखनऊ और इन मेमोरियम में जो नाम दिए हुए हैं इनको इंटरचेंज कर दीजिए तो ज़्यादा ठीक हो जाएगा। जोसेफ नोएल पैटन ने इन मेमोरियम बनाया था, थॉमस डोन बार्कर ने जो है रिलीफ ऑफ लखनऊ लिखी थी। जुएश ब्राइट का भी जो है आपके बनाने वाले कोई और थे। तो क्वेश्चन नंबर 25 का जो सही जवाब है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलें अगला देखते हैं। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है find out the following pairs, find out from the following pairs which one is not correctly matched. यानी कि हमको एक पेयर दिए हुए हैं, एक शहर का नाम दिया हुआ है और एक लीडर का नाम दिया गया है। बेसिकली इन शहरों में किन किन लीडर्स ने रेबेलियन को लीड किया था उस हिसाब से बताया गया। अब अपने को ये बताना है कि इनमें से कौन सा पेयर जो है वो सही मैच नहीं है, यानी कि कौन से तीन पेयर इसमें से सही मैच है और एक पेयर सही मैच नहीं है, हमको वो गलत जो पेयर है उसको पकड़ना है। पहले देख लेते हैं। पहला है दिल्ली और बहादुर शाह। तो ये बात तो सच है, बहादुर शाह जफ़र या फिर जो आखिरी आपके मुगल राजा थे, मुगल बादशाह थे, वो दिल्ली में थे, वहाँ पर उनके नाम पर ये रेबेलियन वगैरह किया गया था, तो ये पेयर तो सच है। कानपुर में नाना साहब थे, ये बात भी सच है, ठीक है। लखनऊ में हजरत बेगम हजरत महल थी, ये बात भी सच है। पटना में कुंवर सिंह नहीं थे, कुंवर सिंह आरा में थे। कुंवर सिंह थे बिहार के, ये बात इसमें कोई डाउट की बात नहीं है, मगर कुंवर सिंह कहाँ पर थे? आरा करके जो जगह पड़ती है बिहार में, वहाँ के थे ये, ये पटना वगैरह में लीड नहीं कर रहे थे। तो आपका जो क्वेश्चन नंबर 26 का सही ऑप्शन हो जाए, मतलब हो जाएगा वो है पटना एंड कुंवर सिंह। ये जो आपका पेयर है वो करेक्टली मैच नहीं है। यहाँ पे अगर आरा और कुंवर सिंह होते तो फिर जो है सही मैच बन जाता। चलें अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 27। Identify the name of the person from the information given below. आपको कुछ इन्फॉर्मेशन वगैरह दी गई है और उसकी मदद से जो है आपको इस व्यक्ति का जो है, आ, आपको इस जो भी बंदा है उसके उसका नाम जो है आपको आइडेंटिफाई करना है। पहला, he lived in a large village in Pargana Barut in Uttar Pradesh. ये बंदा या ये व्यक्ति जो है उत्तर प्रदेश में एक जगह पड़ती है परगना बारूद, वहां पे एक बड़े से विलेज में रहा करता था। दूसरा, He belonged to a clan of Jat cultivators whose kinship ties extended over चौरासी देश, 84 विलेजेस। अब ये व्यक्ति जो है वो जाट कल्टीवेटर्स का जो आपकी जो कम्युनिटी है उससे बिलोंग करता था और इनकी जो किनशिप थी यानी कि इनका जो कुटुंब था या फिर एक जो आप कह सकते हैं कम्युनिटी के इंटर कनेक्टेड जो आपके रिलेशंस थे वो चौरासी गांव में फैले हुए थे परगना बारूद के आसपास, उसको चौरासी देश के नाम से जाना जाता था। तीसरा, 84 विलेजेस वगैरह या चौरासी जो भी है। इसके बाद तीसरा, he mobilise the headman and cultivators of Chaurasi Desh moving at night from village to village. अब इसने किया ये कि जो चौरासी देश या जो 84 गांव थे परगना बारूद में या उसके आसपास के इलाकों में, हर जगह जा जाके इसने अपने जो आपके जो गांव का प्रधान हुआ करता था उसको और जो साथ के आपके कल्टीवेटर्स हुआ करते थे यानी कि जो किसान हुआ करते थे उनको जो है इसने मोबिलाइज किया, यानी कि इसने उनको जो है अपने साथ में संगठित कर कर खड़ा किया। Moving at night from village to village, और एक गांव गांव में रात के वक्त में घुमा करते थे और वहां पर जाके लोगों से मिलते, उनको संगठित करते और इस तरीके से ये अपने लोगों को आ, लोगों का जो समर्थन था या सपोर्ट था उसको बढ़ाते जा रहे थे। अगला, He took over bungalows, uh, bungalow of an English officer, turned it into a hall of justice, setting disputes and, and dispensing judgments. यानी कि इन्होंने एक अंग्रेज अफसर जो है उसके बंगले को टेक ओवर कर लिया और उसको जो है आपने हॉल ऑफ जस्टिस में या आप इस तरह से कह सकते हैं न्याय के दरबार में कन्वर्ट कर दिया। और उसके बाद यहाँ से बैठकर आप लोगों के डिस्प्यूट्स वगैरह सॉल्व कर रहे थे और यहाँ से आप जजमेंट वगैरह जो है वो दिया करते थे। चार स्टेटमेंट अपने को दिए हुए हैं। 1857 की जो, जो रिवोल्ट है जो परगना बारूद में हुई थी, वहां पर आप जो व्यक्ति ने लीड की थी उसके बारे में चार स्टेटमेंट दिए हैं। अब इनसे इनकी मदद से अपने को पहचानना है उसका नाम क्या है। ऑप्शन है Shahmal, Nana Sahib, Kunwar Singh, none of them. आपको अगर पता हो तो फिर आप डायरेक्ट लिख सकते हैं कि भाई शाहमल ने किया था। इसके बारे में मैंने डिटेल में पढ़ाया था। दो रिवोल्ट्स के बारे में अपने को स्पेसिफिकली पढ़ाया गया, एक शाहमल की रिवोल्ट और दूसरा आपका वो जो मौलवी था उसकी रिवोल्ट के बारे में आपको पढ़ाया गया। नाना साहब तो वैसे भी कानपुर में लीड कर रहे थे और ये तो जाट क्लैन से बिलोंग करते नहीं थे, ये तो आपके जो आखिरी पेशवा थे उनके दत्तक पुत्र थे। कुंवर सिंह अभी मैंने आपको बताया बिहार के इलाके में लीड कर रहा था, नन ऑफ देम हो नहीं सकता। तो आपका ये जो ऑप्शन एक बचता है आपका Shahmal, that is going to be the correct option. अगर आप लॉजिक से भी खेलो तो भी आप इस तक पहुंच जाओगे। शाहमल ने जो है आपका चौरासी देश में पूरा का पूरा ये रेबेलियन लीड किया था और उसके बारे में सारी बातें आपको बताई गई थी। क्वेश्चन नंबर 27 का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला देखते हैं question number 28, identify the name of the person from the information given below. अब आपको यहां पर इंफॉर्मेशन दी गई है एक व्यक्ति के बारे में और उसकी मदद से आपको उसका नाम जो है वो आइडेंटिफाई करना है। चले, He was one of the many Maulvis who played an important part in the revolt of 1857. ये उन बहुत सारे मौलवियों में से एक मौलवी था जिसने अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा किया था। पहला, He was popularly called Danka Shah, the Maulvi with the drum. इसको पॉपुलरली जो है डंका शाह के नाम से जाना जाता था, यानी कि एक ऐसा मौलवी जब वो जो ड्रम के साथ में आता है या फिर जब आता है तो उसके पहले ड्रम बजा के मुनादी पिटवाई जाती है। तीसरा, He fought in the famous Battle of Chinhat in which the British forces under Henry Lawrence were defeated. अब एक लड़ाई हुई थी, अंग्रेज जब पिट रहे थे और जब रिट्रीट कर रहे थे तब ये लड़ाई हुई थी। इसको बहुत फेमस माना जाता है और इसको कहा जाता है बैटल ऑफ चिन्हाट। तो बैटल ऑफ चिन्हाट में अंग्रेज फोर्सेस को लीड कर रहे थे या उनके उनके कमांडर हुआ करते थे हेनरी लॉरेंस। इनकी आपकी कमांड में जो फोर्स है इसके साथ में जिन लोगों की लड़ाई हुई उस लड़ाई में आपका ये मौलवी लड़ा था और इन लोगों ने इनको हरा दिया था, हेनरी लॉरेंस और इनकी जो फोर्सेस थी उनको निपटा दिया था। चौथा, it was rumoured that he was invincible. अब इस तरीके की अफवाहें उड़ाई जाती थी कि इसको मारा नहीं जा सकता, हराया नहीं जा सकता। He had magical powers, इसके पास में आपका जादुई ताकतें हैं, and could not be killed by British, और इसको अंग्रेज जो हैं इन जादुई ताकतों के कारण मार नहीं सकते। इस तरीके की अफवाहें भी उसके बारे में खूब उड़ाई जाती थी। अब इन चार बातों की मदद से अपने को ये बताना है कि वो बंदा कौन था। अगर आपने पढ़ा होगा तो आप डायरेक्ट बता सकते हो कि मौलवी अहमदुल्ला शाह है, एक बात। दूसरी बात यह है कि अगर आप को नहीं भी पता है तो आप थोड़ा कॉमन सेंस से खेलो। एक मौलवी का जिक्र आ रहा है और नीचे देखिए ध्यान से तो एक ही बंदा जो है वो मौलवी दिख रहा है या एक ही नाम जो है वो मुस्लिम नाम दिख रहा है, बाकी तीनों जो है वो हिंदू नाम दिख रहे हैं। तो इसका मतलब होना हो यही ऑप्शन होना चाहिए। ऐसे भी जो है वो सही है कि Maulvi Ahmadullah Shah is the right answer, but अगर नहीं भी पता हो तो ऑप्शन वगैरह देखकर कॉमन सेंस की मदद से भी आप इसका जवाब दे सकते थे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का सही जवाब हो जाएगा बी। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। इसमें फिर से हमको वही किया गया है कि आपको चार नाम दिए गए हैं और उन चार नाम और आपको चार जगहों के नाम दिए गए हैं और चार लीडर्स के नाम दिए गए हैं। फिर से अब आपको ये बताना है कि किसने कहां पर जो है आपका रिवोल्ट को लीड किया था, किसने किस शहर में या किस जगह पे आपकी लीडरशिप को आ, अपने रिवोल्ट जो है उसको लीडरशिप दी थी, ये अपने को बताना है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, पहला ऑप्शन आपका एक तरफ लिखे हुए हैं शहरों के नाम, कानपुर, परगना बारूद, सिंहभूम और फैजाबाद, और दूसरी तरफ आपके नाम लिखे हुए हैं शाहमल, नाना साहब, मौलवी अहमदुल्ला और गुनू। अब जिन लोगों ने पढ़ा है वो तो इसको कर ही सकते हैं, मगर जो अभी तक MCQs वगैरह देख रहे हैं उनको भी कुछ तो समझ में आ ही गया होगा अगर आपने पढ़ा नहीं है। शाहमल, परगना बारूद, यह भी हम लोगों ने देख ही लिया है। तो शाहमल और परगना बारूद यानी कि आप बी का वन लगा सकते हैं। अब इसके आगे अपने को बहुत कम नॉलेज हो तो भी कम से कम वो ऑप्शन पकड़ लो जिसमें बी का वन आ रहा हो। तो बी का वन आपको एक तो इसमें देखने के लिए मिल रहा है और एक इसमें देखने के लिए मिल रहा है, मतलब हो ना हो या तो ए ऑप्शन सही है या फिर सी ऑप्शन सही है, या फिर यूं बोलूं कि बी ऑप्शन कटकर अलग हो गया और डी ऑप्शन कटकर अलग हो गया। अब इसके आगे कुछ भी नहीं पता तो भी कम से कम फिफ्टी फिफ्टी की परिस्थिति में तो आप पहुंच गए हो। मेरी सलाह ये रहेगी कि आंख बंद कर कर अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो करके भी लगाना हो तो भी एक आप ऑप्शन टिक कर सकते हो। वजह यह है प्रोबेबिलिटी अब सही होने की भी पचास परसेंट है या वन अपॉइंट टू हो गई है, और गलत होने की प्रोबेबिलिटी भी पचास परसेंट हो गई है, तो सही गलत होने के चांसेस बराबर बराबर हो गए हैं। यहां से कम से कम आप चांस ले सकते हो। तो पॉइंट is कि जो आपको सबसे पहले और पक्का पता हो, परगना बारूद बी और उसका शाहमल, अगर आपने पढ़ा है तो आपको इतना तो पता चली जाएगा, और जिन्होंने अभी तक अगर पढ़ा नहीं भी है एमसीक्यू देख रहे हो इस सेशन में तो भी इतना तो पल्ले पल्ले इतना तो पल्ले पड़ी गया होगा कि शाहमल जो है परगना बारूद में थे। तो बी का वन आपको यहां पर देखने को मिल गया, यहां पे देखने को मिल गया, मतलब या तो ए सही है या फिर सी सही है। चले आगे देखते हैं। अब इसके आगे बिल्कुल नहीं पता तो भी आप फिफ्टी फिफ्टी खेल सकते हो, और ए और सी में से आंख बंद कर किसी कर कर किसी एक को टिक कर कम से कम आप कर सकते हो। दूसरा अब हम देखते हैं आपका परगना बारूद हो गया, कानपुर में हमने देखा था कि नाना साहिब थे, तो ए का टू ढूंढ लो, बी का वन और ए का टू आपको कहां कहां देखने को मिल रहा है। तो यहां पर आपका जो एग्जामिनर है जिसने क्वेश्चन सेट किया वो सही खेल गया आपके साथ में, दोनों में आपको ए का टू देखने को मिल रहा है। चले तीसरा देखते हैं, आपका सिंहभूम और गुनू, इसके बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है, जनरली इनके बारे में इतना जिक्र नहीं आता। फैजाबाद और मौलवी अहमदुल्ला शाह, तो डी का थ्री देख लीजिए कहाँ कहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो डी का थ्री आपको सिर्फ एक ही जगह देखने को मिल रहा है, वो है यहाँ पे, तो आपका ये वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, ये वाला ऑप्शन कटकर अलग हो जाएगा। और सी का फोर यानी कि सिंहभूम जो है वहाँ पे गुनू है, ये बात भी सच है, इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। तो बी का वन, ए का टू, सी का फोर और डी का थ्री, ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है जी, ए ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। सिंहभूम और गुनू का क्योंकि नाम ज़्यादा आया नहीं है, इनके बारे में थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता देता हूँ। छोटा नागपुर में प्लेट्यू में एक जगह पड़ती है, या छोटा नागपुर का जो इलाका है वहाँ पे एक जगह पड़ती है सिंहभूम, वहाँ पे आपके कोल करके एक ट्राइबल्स की कम्युनिटी है, एक आपके आदिवासियों का कबीला है जिनको बोला जाता है कोल, के ओ एल, कोल ट्राइबल्स। अब ये कोल ट्राइबल्स ने भी अठारह सौ सत्तावन की रिवोल्ट में पार्टिसिपेट किया था और इनका जो लीडर था सिंहभूम में, उन उस व्यक्ति का नाम था गुनू। इन्होंने जो है आपका कोल ट्राइबल्स को लीड किया था, यहाँ पर मोबिलाइज कर कर अंग्रेजों के खिलाफ अच्छी लड़ाई लड़ी थी इन्होंने। तो ये इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, याद रखना है इसे। अगला देखते हैं question number thirty, name the artist of the given painting. अब आपको यहाँ पर एक पेंटिंग दिखाई गई है और आपको इसका नाम, इसके बनाने वाले का नाम बताना है। पेंटिंग का नाम मैं आपको बता देता हूँ, इस पेंटिंग का नाम है इन मेमोरियम। और जब हम लोगों ने विजुअल रिप्रेजेंटेशंस की बात करी थी 1857 के रिवोल्ट के, तब इस पेंटिंग का जिक्र आया था। इत्मीनान से और डिटेल में हम लोगों ने इस पेंटिंग के बारे में पढ़ा था। हमने ये देखा था कि बनाने वाला क्या बताना चाह रहा है और क्या ना बताकर क्या कन्वे करना चाह रहा है, वो सारी बातें हमने डिटेल में देखी थी। खैर वो लेक्चर पड़ा हुआ है, जिन लोगों ने नहीं देखा आप लोग जाकर जो है टर्म टू की जो प्लेलिस्ट है हिस्ट्री class 12th की, उसमें आपको मिल जाएगा। Rebels and the raj करके जो आपका तीसरा Chapter है उसकी लिस्ट में आप देख लीजिएगा। मगर फिलहाल अपने को ये बताना है कि जो पेंटिंग है जिसका नाम है इन मेमोरियम, इसको किसने बनाया था। इसका जवाब क्या हो जाएगा? इस पर्टिकुलर पेंटिंग को बनाने वाले का नाम है जोसेफ नोएल पैटन। ठीक है जी, याद रखिएगा, जोसेफ नोएल पैटन, इस बंदे ने जो है इसको बना के तैयार किया था। थॉमस जोन बार्कर ने क्या बनाया था? उसने बनाया था रिलीफ ऑफ लखनऊ। तो ये भी अपने को ध्यान रखने वाली बात है। चले, तो इसका क्वेश्चन नंबर थर्टी का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। इसमें हेनरी हार्डिंग तो खैर पेंटर थे नहीं, राजा रवि वर्मा जो थे वो हिंदू गॉड गॉडेसेस की जो आज की मॉडर्न पेंटिंग्स आप देखते हो जिसमें भगवानों को जिस तरीके से चित्रित किया जाता है वो राजा रवि वर्मा के काम है। राजा रवि वर्मा केरला से थे, इन्होंने आपके हिंदू गॉड एंड गॉडेसेस वगैरह की जो है आज की जो मान्य तस्वीरें हैं उनको बनाया था। चलें क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, नेक्स्ट अपना क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, और इसमें पूछा गया है who among the following was not a member of moderate group of national movement. इनमें से कौन जो था वो नेशनल मूवमेंट का जो मॉडरेट ग्रुप है उसका मेंबर नहीं था। हम लोगों ने देखा था कि जब नेशनल मूवमेंट चल रहा था तब गांधी जी जब 1915 में हिंदुस्तान आए थे, उसके पहले कांग्रेस में दो धड़े बन गए थे या दो ग्रुप बन गए थे। स्पेसिफिकली जब स्वदेशी मूवमेंट आपका 1904-1905 में शुरू हुआ था उस टाइम पीरियड में आपको ये दो धड़े जो है वो काम करते हुए दिखाई देते हैं। एक को बोला जाता था मॉडरेट और दूसरे को बोला जाता था एक्सट्रीमिस्ट। हिंदी में कई बार हम लोग इनको नरम दल और गरम दल के नाम से भी जानते हैं। तो उसके फिर अपने कुछ प्रोमिनेंट लीडर हुआ करते थे, मॉडरेट्स के अपने कुछ इंपॉर्टेंट लीडर होते थे, एक्सट्रीमिस्ट के कुछ अपने इंपॉर्टेंट लीडर होते थे।
बाद में 1907 में इनके बीच में सूरत का जो सेशन हुआ था कांग्रेस का, वहाँ पर स्प्लिट हो गया था। 1916 में फिर जो आपका लखनऊ का सेशन हुआ था वहाँ पर ये लोग फिर से साथ में आ गए थे, सारी बातें हुई थी। अब अपने को यहाँ पे सवाल ये पूछा गया है कि जो moderate group of national movement था उसमें इनमें से कौन जो है वो शामिल नहीं था, या फिर इनमें से कौन जो है वो मॉडरेट लीडर की कैटेगरी में नहीं रखा जा सकता। ऑप्शन है बिपिन चंद्र पाल, गोपाल कृष्ण गोखले, मोहम्मद अली जिन्ना, फिरोज शाह मेहता। इसका जवाब हो जाएगा बिपिन चंद्र पाल। इनफैक्ट अपने को तीन नाम जो हैं आपके एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स के याद रखने चाहिए। लाल बाल पाल उनको कहा जाता था, इसमें बिपिन चंद्र पाल जो थे वो, और इसके अलावा आपका बाल गंगाधर तिलक हुआ करते थे और लाला लाजपत राय हुआ करते थे। तो लाला लाजपत राय के नाम से लाल, बाल गंगाधर तिलक के नाम से बाल और आपका बिपिन चंद्र पाल के नाम से पाल, ये तीन लीडर जो थे आपके तीन प्रोमिनेंट इलाकों में आपको देखने के लिए मिलते थे। मद्रास प्रेसिडेंसी, बंगाल प्रेसिडेंसी और पंजाब के इलाकों में आपको ये तीनों लीडर देखने के लिए मिलते थे और इनको एक्सट्रीमिस्ट लीडर जो है या एक्सट्रीमिस्ट कैटेगरी का लीडर माना गया है। गोपाल कृष्ण गोखले को तो गांधी जी ने अपना खुद का राजनीतिक गुरु माना था, ये एक बहुत बड़े मॉडरेट माने जाते थे। मोहम्मद अली जिन्ना जब तक कांग्रेस में रहा तब तक वो एक मॉडरेट था, उसके बाद में खैर वो जो बना सो बना एक अलग बात है। फिरोज शाह मेहता जो थे ये भी जो एक काफ़ी मॉडरेट लीडर माने जाते थे और ये भी जो है मॉडरेट मॉडरेट लीडर माने जाते थे और उस तरीके की पॉलिटिक्स को ये लोग ये प्रमोट किया करते थे। तो अपना जो सवाल है कि इनमें से कौन जो है वो moderate group of national movement का पार्ट नहीं था, तो जवाब हो जाएगा बिपिन चंद्र पाल। भाई ये जो थे एक्सट्रीमिस्ट लीडर हुआ करते थे। चले अगला देखते हैं question number thirty two. Question number thirty two में why did Gandhi ji call for a country wide campaign against the Rowlatt Act. अब इसमें सवाल ये पूछा गया है कि रोलेट एक्ट जो था उसके अगेंस्ट में गांधी जी ने पूरे देशव्यापी कैंपेन को आह्वान क्यों दिया था, या फिर उसकी क्यों उसको क्यों जो है उन्होंने बोला था कि अपने को करना पड़ेगा। पहला option, it was introduced by the British. दूसरा, during the first world war the British had instituted censorship on the press. तीसरा, the act introduced censorship of press and permitted detention without trial. चौथा, ऑल ऑफ द अबो। थोड़ा लॉजिक से चलते हैं। पचासों कानून अंग्रेज पास करते थे, अब गांधी जी हर एक कानून के खिलाफ तो आंदोलन कर नहीं रहे थे, तो सिर्फ इसलिए क्योंकि आपके रोलेट एक्ट को अंग्रेजों ने पास किया है, सिर्फ इतनी सी वजह के कारण जो है इसको लागू नहीं किया, इसको आपका जो कंट्री वाइड हड़ताल है उसको नहीं बुलाया गया था। पहला। दूसरा, पहले वर्ल्ड वॉर के वक्त में अंग्रेज जो हैं उन्होंने सेंसरशिप लगाई थी प्रेस के ऊपर, तो ये रोलेट एक्ट को पूरा का पूरा नाटक ही जो है वर्ल्ड वॉर वन के बाद का है, तो इसका कोई लेना देना नहीं है। बचे अब आपके पास में सी और डी ऑप्शन। तो ये बात सच है कि ये जो रोलेट एक्ट है बेसिकली ये करता ये था कि अगर आपको न्यूज़ वालों के आपका जो प्रेस है, न्यूज़पेपर्स वगैरह में एक तो सेंसरशिप लगाता था, यानी कि जो अंग्रेजों को पसंद नहीं है वो आप छाप नहीं सकते, और छापोगे तो फिर हम आपको आपके साथ अच्छा नहीं करेंगे। एक तो ये वाला नाटक, और दूसरा आपका डिटेंशन हो सकता था बिना ट्रायल के, यानी कि बिना कोर्ट कचहरी के आपको बस उठा के बंद कर दिया जाएगा ना। जनरल नियम यह बनता है कि अगर किस, अगर किसी का अरेस्ट होता है आज की तारीख में तो उसको 24 घंटों के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाता है कि फलानी फलानी वजह से हमने इसको उठाया है, और अब ये अपराध वपराध कर रहे थे सारी चीज़ें। तो उसके बाद में मजिस्ट्रेट देखता है कि कितनी ज़्यादा गंभीर घटना है या क्या नहीं है, कितनी धाराएं बनती हैं, क्या चार्जेस बनते हैं। उसके बेसिस पर अगर लगता है तो फिर वो आपको कस्टडी पे या रिमांड पे देता है, चौदह दिन की, इक्कीस दिन की या जो भी है। नहीं तो फिर वो आपको बेल दे देता है, अब आपकी ज़मानत हो जाती है। उस वक्त में अब इन्होंने ये नियम बना दिए थे रोलेट एक्ट में कि अगर आपको लगा, हमको लगा कि बस आप कर रहे हैं, भले आप कर रहे हो या ना कर रहे हो, मगर अगर हमको लगा कि आप कुछ ऐसा काम करना है जो आ, गैर कानूनी है, कोट अनकोट गैर कानूनी है, या फिर इस तरह से बोल सकते हैं अंग्रेज़ों के खिलाफ जाता है, तो भैया आपको उठा के कर देंगे जेल में बंद, कोई कोर्ट नहीं, कोई कचहरी नहीं, कोई मुकदमा नहीं। तो ये जो डिटेंशन विदाउट ट्रायल का नाटक था रोलेट एक्ट में, और दूसरा इसने जो प्रेस के ऊपर सेंसरशिप लगा रखी थी, इसके कारण इसके खिलाफ गांधी जी ने एक बहुत बड़ा आंदोलन शुरू किया था और इसके लिए इतनी बड़ी जो कंट्री वाइड कैंपेन वगैरह और स्ट्राइक और हड़ताल वगैरह सब जो है शुरू किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चले अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। What was the main demand of Khilafat movement? Khilafat movement जो था इसकी मेन डिमांड क्या थी? ऑप्शंस है डोमिनियन स्टेटस फॉर इंडिया, दूसरा सेल्फ रूल टू इंडिया, तीसरा restoration of caliphate of Turkey and चौथा revival of orthodox culture of Islam. इसका सही जवाब हो जाएगा कल की तरह तुर्की जो है या टर्की में कैलिफेट वगैरह की स्थापना, कैलिफेट वगैरह का फिर से जो है पुनर्स्थापना या फिर रिस्टोरेशन वगैरह जो है उसकी डिमांड को लेके इंडिया में खिलाफत मूवमेंट हो रहा था। चले तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। During the non-cooperation movement, Gandhiji was arrested and charged with sedition and the judge sentenced him to six years of imprisonment. उसका नाम बताना है। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के वक्त में गांधी जी को फिर अरेस्ट किया गया था, उनके ऊपर सेडिशन का चार्ज लगा के छः साल की सज़ा सुनाई गई थी। अब जिस जज ने सज़ा सुनाई थी अपने को उसका नाम बताना है। ऑप्शन है justice William, C N Broomfield, justice Mahadev Govind Ranade और जस्टिस कैम्पबेल। तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा option number B, that is C N Broomfield. वो जज साहब थे जिन्होंने गांधी जी को छः साल की सज़ा सुनाई थी कारावास की। साथ ही साथ ये भी कहा था कि अगर सरकार ने आपकी सज़ा माफ़ कर दी तो आप मुझसे ज़्यादा खुशी किसी को नहीं मिलेगी, या फिर आपको जल्दी अगर छोड़ दिया जाता है तो I would be a happy person. अगला question number thirty five, Simon Commission visited India in 1928, which of the following is the reason behind it? Simon Commission Hindustan में 1928 में घूमने फिरने आए थे, विजिट करने आए थे, इसकी वजह क्या थी, ये लोग क्यों आए थे, अपने को ये जवाब देना। Inquiring the conditions in the colony, granting special privileges to minorities, granting separate electorates to Dalits and inquiring the excess of Jallianwala Bagh massacre. तो इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कि आपकी कॉलोनी में क्या कंडीशंस हैं उनको देखने के लिए लोग आए थे। हुआ यह था कि 1919 में एक कानून आया था जिसका नाम था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। इसमें यह बोला गया था कि 10 साल तक इस कानून को लागू कर कर इसके बेसिस पर हम लोग इस देश को चलाएंगे और उसके बाद में फिर एक कमीशन, एक कमेटी बैठाई जाएगी जिसके बेसिस पर फिर इंक्वायरी होगी कि 10 साल ये कानून कैसा चला है। अब उसके बाद अगर जो इंप्रूवमेंट वो कमेटी को लगेंगे बताएगी वो, तो उसको हम लोग इंट्रोड्यूस कर देंगे और अगर कोई प्रावधान वो बोलेगी कि ठीक नहीं थे उनको हटा देंगे। इसी बात को ध्यान में रखते हुए अब वो करना 1919 से दो, उन्नीस सौ उनतीस में करना था, मगर कुछ वजूहात के कारण 1927 में कमेटी ये आपका कमीशन बनाई गई और 1928 में भेज दिया।
अब नाटक ये था कि क्योंकि इसमें एक भी हिंदुस्तानी नहीं था तो आपके कांग्रेस के लीडर्स ने ये बोला कि सात समंदर पार से कुछ गोरे जो हिंदुस्तान कभी झांकने नहीं आए वो यहाँ पर आएंगे, कुछ दिन घूमेंगे फिरेंगे और वो ये डिसाइड करेंगे कि हिंदुस्तानियों के ऊपर कौन सा कानून लागू होना चाहिए या कौन सा नहीं होना चाहिए। ये तो एक इंसल्ट है, ये ठीक बात नहीं है। इस बात को लेके फिर साइमन कमीशन का विरोध हुआ था, साइमन गो बैक के नारे लगे थे और काफ़ी सारी चीज़ें थी। इस कमीशन का नाम साइमन कमीशन इसलिए था क्योंकि इसके अध्यक्ष जो थे इस कमीशन के, उनका नाम था सर जॉन साइमन, उनके नाम पर इस कमीशन का नाम जो है साइमन कमीशन पड़ गया था। खैर, तो ये कंडीशंस की इंक्वायरी वगैरह करने के लिए आए, इन्होंने फिर रिपोर्ट वगैरह दी। अंग्रेज़ों को वो जो रिपोर्ट थी वो ठीक नहीं लगी, तो उसके बाद में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बुलाई गई, जिसमें फिर तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें से एक में कांग्रेस ने पार्टिसिपेट किया था, सेकंड वाली, पहली और तीसरी में तीसरी में नहीं किया था। तो वो सारी चीज़ें हैं, वो सब बातें हम लोगों ने कर रखी हैं, मगर यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का जवाब है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलें अगला क्वेश्चन देखना। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। इसमें ये बोला गया है identify the name of the movement from the information given below. अब आपको एक इन्फॉर्मेशन दी गई है एक मूवमेंट के बारे में, एक आंदोलन चला था उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है। अब आप एक काम करिए, उस इन्फॉर्मेशन वगैरह की मदद से उस मूवमेंट का, उस आंदोलन का नाम बताइए। पहला है it was a movement of Indian Muslims, कि भारत में रहने वाले जो मुसलमान हैं ये उनका मूवमेंट था, पहली चीज़, या फिर ये उनका आंदोलन था। दूसरा, it was led by Mohammad Ali and Shaukat Ali, ये आंदोलन मोहम्मद अली और शौकत अली नाम के दो आदमियों ने या दो व्यक्तियों ने लीड किया था, ये उसको आगे लेकर चले थे। तीसरा, या फिर ये उसके पुरोधा हुआ करते थे, पुरोधा। अगला, it demanded that the Turkish Sultan और Khalifa must retain control over the Muslim sacred places in the erstwhile Ottoman Empire. इसमें इनकी डिमांड ये थी कि जो तुर्की का सुल्तान है या फिर जो खलीफा है उसको ऑटोमन एम्पायर में जो अब ख़त्म हो गया है, जिसको अंग्रेज़ों ने हरा दिया है वर्ल्ड वॉर वन में और निपटा दिया है, उसमें जो मुसलमानों की पवित्र स्थल हैं या फिर जिन जगहों को वो लोग पवित्र मानते हैं, कम से कम जो आपका तुर्की का सुल्तान है जिसको ये लोग खलीफा बोलते हैं, उसके पास उन जगहों का कंट्रोल कम से कम रहना चाहिए, अंग्रेज अंग्रेज उन जगहों को कंट्रोल ना करें। तीसरा, चौथा, the Congress supported this movement and Mahatma Gandhi sought to conjoin it to it to the non cooperation movement. अब कांग्रेस ने इस मूवमेंट को सपोर्ट किया था और महात्मा गांधी ने अल्टीमेटली ये जो पूरा का पूरा मूवमेंट था इसको नॉन कॉपरेशन मूवमेंट या फिर आपका जो असहयोग आंदोलन है उसके साथ में जोड़ लिया था। अब अपने को ये बताना है कि इस आंदोलन का नाम क्या था। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, Khilafat movement, quit India movement, Satyagraha movement और नन ऑफ द अबो। तो इसका जवाब हो जाएगा खिलाफत मूवमेंट। खिलाफत मूवमेंट में ये सारी चीजें हुई थी। अगला, अब ये दूसरी बात है कि सारे मूवमेंट के में ये सारी बातें यहाँ पर हो रही थी, मगर आपका तुर्की में लोगों ने खुद जो है रिवोल्ट वगैरह करके खलीफा को सत्ता से उतार दिया और उसके बाद में मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने वहाँ पर डेमोक्रेसी लागू कर दी और तुर्की में काफ़ी फिर डेवलपमेंट वगैरह हो गया, यूरोपियन स्टाइल से वो लोग अपने आप को डेवलप कर गए, सारी चीज़ें हैं। अगला आता है क्वेश्चन नंबर, तो एक तरीके से ये बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना वाले बात हो गई थी कि आप यहाँ पे ये चाहते हो कि ये हो जाए वो हो जाए, वहाँ पे वो लोग जिनका देश है उन्होंने जो है वो खलीफा को निपटा दिया और उसकी जगह पे डेमोक्रेसी वो लोग लेकर आ गए। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, Identify the name of the person from the information given below. अब अपने को जो इन्फॉर्मेशन दी गई है उसकी मदद से अपने को जो बंदा है उसका नाम पहचानना है। He was the most influential and revered of all leaders who participated in the freedom struggle. दूसरा, he had been invited in opening ceremony of Banaras Hindu University on accounts of his work in South Africa rather than his status within India. तीसरा, at the second round table conference he opposed the demand for separate electorates for lower caste. And चौथा, he forced the distinctive techniques of non violent protest known as satyagraha. अब इसमें हालांकि बताने की जरूरत नहीं है, बट फिर भी जवाब क्या है, महात्मा गांधी। एक बार इनको मैं एक्सप्लेन कर देता हूं कि ये जितने भी भारत की फ्रीडम स्ट्रगल के लीडर आए जिन्होंने पार्टिसिपेट किया उनमें सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल थे और इनको सबसे ज़्यादा माना जाता था, सम्मान दिया जाता था, मान दिया जाता था। दूसरा, ये बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की जो ओपनिंग हुई थी 1916 में, उसमें इनको बुलाया गया था, इसलिए नहीं कि हिंदुस्तान में इनको कोई जानता था उस वक्त तक, इसलिए क्योंकि इन्होंने साउथ अफ्रीका में काफ़ी काम किया था। तीसरा, सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में जो सेपरेट इलेक्टोरेट्स देने चाहते थे लोअर कास्ट को अंग्रेज और बाकी लोग, उसका इन्होंने विरोध किया था। चौथा, इन्होंने नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट जो होता है, सत्याग्रह की जो टेक्निक थी जिसकी मदद से आप शांतिप्रिय तरीके से अपना विरोध प्रदर्शन करवाते हो, उस टेक्निक का जो है इन्होंने उस टेक्निक को इन्होंने बनाया था। तो इसका जो ये सारी चीज़ें एक ही लीडर के बारे में आती हैं। क्वेश्चन नंबर 37 का एक ही जवाब बनता है, that is Mohandas Karamchand Gandhi, जिनको हम लोग महात्मा गांधी के नाम से भी जानते हैं। चलो अगला question, question number 38, select the incorrect pair. Jallianwala Bagh आपको एक तरफ में कुछ इवेंट्स के नाम दिए गए हैं और एक तरफ शहर और साल दिए गए हैं। अब अपने को जो है इन इवेंट्स को सही सही मैच करना है, तो देखते हैं। सिलेक्ट, इसमें जो इनकरेक्ट पेयर है उसको अपने को जो है सिलेक्ट करना है, यानी कि कुछ आपको पेयर सही दिए गए हैं, कुछ आपको गलत दिए गए हैं। देखते हैं। Jallianwala Bagh massacre Amritsar, salt Satyagraha Dandi, quit India movement 1940 और पैरेलल गवर्नमेंट इन सतारा 1943। तो क्विट इंडिया मूवमेंट 1940 में नहीं हुआ था, क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 में अगस्त के महीने में शुरू हुआ था। तो आपका जो सी ऑप्शन है वो गलत हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 38 का जो जवाब आ रहा है C is the incorrect pair, तो ये आप अपने को पिक करना था, तो अपना सही जवाब क्या हो गया, सी हो गया। चले अगला देखते हैं। Select the correct pair. Mahatma Gandhi returns from South Africa 1916, Champaran movement 1918, Rowlatt Satyagraha 1919, peasant movement in Bardoli 1927। तो अब अपने को ये बताना है कि इसमें सही पेयर कौन सा है, मतलब तीन पेयर गलत हैं इसमें। पहला है Mahatma Gandhi returns from South Africa 1916 गलत है, 1915 में आए थे। रोलेट सत्या आपका चंपारण मूवमेंट 1918 में नहीं हुआ था, 1917 में हुआ था। बरदोली का सत्याग्रह 1928 में हुआ था। सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है क्वेश्चन नंबर 39 का, that is rowlatt सत्याग्रह, वो 1919 में हुआ था और उसी के चलते जलियांवाला बाग का इतना बड़ा मसकर हो गया था 1919 में। ठीक है जी, तो क्वेश्चन नंबर 39 का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला, Consider the following statement regarding Gandhi ji first appearance at Banaras Hindu University. चार स्टेट आपको बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में गांधी जी का जो पहला पब्लिक अपीयरेंस हुआ था इंडिया में, उसके बारे में चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, ठीक है जी। अब अपने को ये बताना है उनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है गलत है। पहले स्टेटमेंट पढ़ते हैं। He was invited due to his status in India, ये तो गलत है। ये इसलिए गलत है, अपन ने अभी थोड़ी देर पहले ही देखा है कि इनको अपना आ, जो साउथ अफ्रीका में काम किया था इन्होंने, उसके कारण जो है यहाँ पे बीएचयू की ओपनिंग सेरेमनी में बुलाया गया था, ना कि इंडिया में स्टेटस के कारण। दूसरा, he charged Indian elite with a lack of concern for the poor, ये बात सच है। He was invited due to his work in South Africa, ये बात सच है। Congress leaders like Annie Besant were in attendance, ये बात भी सच है। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। अब अपने को करेक्ट स्टेटमेंट पकड़ना है तो पहला स्टेटमेंट जहां जहां दिख रहा है वहां वो गलत हो जाएगा। ये गलत हो गया, ये गलत हो गया और ऑल ऑफ the above भी नहीं हो सकता क्योंकि पहला स्टेटमेंट गलत है। आपके पास एक ही ऑप्शन बचता है, that is option number B. तो आपका क्वेश्चन नंबर 40 का जो सही जवाब हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा बी। चलें आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41, जिसमें ये पूछा गया है whose constitutional status remained ambiguous at the time of independence. इसमें से किनका जो है संवैधानिक तौर पर जो स्टेटस था, संवैधानिक तौर पर इनकी जो हैसियत थी उसको लेके कुछ भी क्लैरिटीज नहीं थी, एम्बिगियसनेस बहुत ज़्यादा थी जिस वक्त आज़ादी मिली। ऑप्शंस हैं minorities, depressed classes, princely states और ट्राइबल्स। तो इसका जवाब हो जाएगा प्रिंसली स्टेट्स का जो स्टेटस था उसको लेकर बहुत ज़्यादा एम्बिग्यूटी थी, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन था, क्योंकि समझ नहीं आ रहा था कि प्रिंसली स्टेट्स का होगा क्या, कौन सा हिंदुस्तान ज्वाइन करेगा, कौन सा पाकिस्तान ज्वाइन करेगा और कौन से जो है वो आज़ाद रहेंगे, आज़ाद रहेंगे भी कि नहीं रहेंगे, ये सारी चीज़ों को लेकर काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन था। और अंग्रेज़ों ने बोल दिया था कि अब हमारी लाइबिलिटी बनती नहीं है, आपके मन में जो आ रहा है आप कर लो। तो कुल मिला के परिस्थितियाँ ठीक नहीं थी, बहुत ज़्यादा जो है चीज़ें समझ नहीं आ रही थी कि होगा क्या, कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा था। सही जवाब क्या हो जाएगा, प्रिंसली स्टेट। माइनॉरिटीज और डिप्रेस क्लासेस का तो पता था कि क्या करना है, ट्राइबल्स का भी पता था कि क्या करना है, प्रोटेक्टेड एरिया और सारी चीज़ें। प्रिंसली स्टेट्स के बारे में जो है लोगों को सही अंदाजे नहीं लग रहे थे। तो क्वेश्चन नंबर 41 सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चले अगला देखते हैं। Why the years immediately preceding the making of constitution has been described as exceptionally turbulent. क्यों ऐसा माना जाता है या कहा जाता है कि जिस साल अपन ने संविधान लिखना शुरू किया, उस संविधान को जिस समय लिखा गया उसके पहले के जो कुछ साल अगर आप देखोगे, उसको जो प्रीसीड करते हुए कुछ साल हैं, उनको आखिर इतना एक्सट्रीमली टर्बुलेंट क्यों माना जाता है? उसकी फिर ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं। Event such as Quit India Movement, Indian National Army and Royal Indian Navy mutiny raise the hope of independence. ठीक है जी। India also face Hindu Muslim riots on large scale due to partition, both A and B, none of the above. तो ये बात तो सच है कि ये जो बहुत सारे इवेंट्स हुए थे, क्विट इंडिया मूवमेंट या भारत छोड़ो आंदोलन हो गया, रॉयल इंडियन नेवी में रिवोल्ट हो गया, ब्रिटिश इंडियन आर्मी जो है 25 लाख की आपका हिंदुस्तान वर्ल्ड वॉर टू लड़कर वापस आई और अंग्रेजों को डर लग रहा था कि कहीं इसमें रिवोल्ट ना हो जाए। काफ़ी सारी चीज़ें हुई थी इन सब के चक्कर में आपका जो आज़ादी है उसकी उम्मीद बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। दूसरा ये कि बड़े लेवल पर हिंदू मुसलमानों के बीच में दंगे हो रहे थे, पार्टीशन वगैरह जब हुआ तो उसके चक्कर में, और उसके चक्कर में लाखों लोग मारे भी गए। हमने अंडरस्टैंडिंग पार्टीशन में इस चीज़ को डिटेल में एनालाइज भी किया। तो दोनों बातें सच हैं। और तो क्वेश्चन नंबर 42 जो है इसका सही ऑप्शन हो जाएगा option number C, both A and B. अगला देखते हैं।
In the winters of 1945-46 provincial elections were held in India. 1945-46 की जो सर्दियां थी, यानी कि 45 की आप नवंबर दिसंबर और 46 का जनवरी फरवरी की बात कर लो, इन तीन चार महीनों में 1945-46 की सर्दियों में प्रोविंशियल इलेक्शंस हुए थे हिंदुस्तान में दूसरी बार, प्रांतीय इलेक्शन। पहली बार कब हुए थे? 1937 में। The provincial legislature then choose the chose the representatives to the constituent assembly. ठीक है जी, आप प्रोविंशियल असेंबली में प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के इलेक्शंस हुए थे, इसको आप ऐसे समझ सकते हो जैसे आपके राज्यों के विधायक विधायकों के इलेक्शन होते हैं। अब ये जो आपके प्रोविंशियल लेजिस्लेचर में जो लोग लोग चुनकर आए, इन लोगों ने फिर आपका जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बननी थी, संविधान सभा बननी थी, उस संविधान सभा के जो मेंबर्स उनको चूज किया। ये ठीक उसी तरह से है जैसे आपके स्टेट के लेजिस्लेचर के लड़के वगैरह जो हैं या स्टेट के लेजिस्लेचर के लोग हैं, ये राज्यसभा के मेंबर्स को इलेक्ट करते हैं। उसी तरह से प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के पैंतालीस छियालीस की सर्दियों में हुए इलेक्शंस में जो लोग चुनकर आए, उन्होंने प्रोविंशियल लेजिस्लेचर से, से आपका जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जो लोग जाने वाले हैं, प्रोविंशियल लेजिस्लेचर में बैठकर उनको इलेक्ट किया था। Which party dominated the constituent assembly? अब अपने को जवाब ये देना है कि कौन सी पार्टी जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है उसको डोमिनेट करती थी। तो इसके ऑप्शंस दिए हुए हैं, the constituent assembly was dominated by Congress, the constituent assembly was dominated by members of Labour Party, the constituent assembly was dominated equally by both the Muslim League and the Congress Party, and the constituent assembly was represented by many parties, Congress, Muslim League, Communist Party etcetera. तो देख लेते हैं, इसका जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा the constituent assembly was dominated by Congress. इसका जो सही ऑप्शन है वो हो जाएगा ए। वजह यह है कि जो प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स थे उसमें जितनी जनरल सीटें थी, दो तरीके से आपकी सीटें डिवाइड हुई थी। सेपरेट इलेक्टरेट थे तो मुस्लिम्स के अलग सेपरेट इलेक्टरेट थे आपके, और बाकियों के थोड़े बहुत इधर उधर और आपके सेपरेट इलेक्टरेट मिल रहे थे, और बाकी आपका जो है पूरा का पूरा आपकी जनरल सीटें थी। जनरल सीटों में कांग्रेस ने स्वीप करके रख दिया था, साफ कर दिया था, तो उस चक्कर में उसको कई सारी प्रोविंशियल्स में असेंबलीज में आपको मेजोरिटी मिल गई थी, इसलिए उसने अपने फिर मैक्सिमम लोग जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इलेक्ट करवा के पहुंचा दिए और डोमिनेट किया। लेबर पार्टी तो आपका लंदन की पार्टी है, वो यहाँ पर काहे को जो है आपका पार्टिसिपेट करेगी, मगर ये जरूर है कि जिस वक्त देश को आज़ादी मिली तब लंदन में या फिर आपका जो इंग्लैंड है वहाँ पे लेबर पार्टी की हुकूमत थी। अगला कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है इसको मुस्लिम लीग और कांग्रेस पार्टी इक्वली डोमिनेट करते थे। ये इसलिए गलत है कि मुस्लिम लीग को जो भी मेजोरिटी आई वो सिर्फ मुस्लिम सेपरेट इलेक्टरेट्स पर आई थी, यानी कि वो सीटें जो मुसलमानों के लिए रिजर्व की गई थी मुस्लिम लीग ने सिर्फ वहीं से जो है सीटें जीती थी, इसके अलावा उनको कहीं और से सीटें नहीं आई थी। इसके बाद में constituent assembly was represented by many parties, ये बात पूरी तरह से सच नहीं है, रिप्रेजेंटेशन था, मुस्लिम लीग इसमें नहीं थी पहली चीज, वो लोग तो अपना देश को तोड़ के भाग गए थे। इसके बाद कम्युनिस्ट पार्टी ने भी काफी वक्त तक इसका बहिष्कार किया था, बाद में लोग आए थे, मगर ओवरऑल देखोगे तो पूरी आपकी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बयासी परसेंट बयासी परसेंट के करीब जो आपकी मेंबरशिप है वो कांग्रेस की थी, ना कि किसी और की। चले अगला देखते हैं।
Who introduced the crucial objective resolution in the Constituent Assembly? अब एक बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट माना जाता है जिसका नाम है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। इसको किसने इंट्रोड्यूस किया था कंस्टिट्यूएंट असेंबली में? इसके ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं, बी आर अंबेडकर, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, के एम मुंशी। तो उसका जवाब क्या हो जाएगा? जे एल नेहरू साहब जो थे ये आपका ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन लेकर आए थे और ये बहुत क्रूशियल माना जाता है क्योंकि इसमें वो फंडामेंटिंग, वो फंडामेंटल प्रिंसिपल्स लिखे हुए हैं जिसके, जिनको ध्यान में रखकर आपका संविधान जो है उसको लिखा गया था। तो उसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर बी। और ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन क्यों काम का है? इसमें वो फिलोसफी और वो गाइडिंग प्रिंसिपल्स लिखे गए थे जिसके बेसिस पर फिर पूरा का पूरा संविधान लिखा गया है। चले अगला देखते हैं। Who joined the Union Cabinet as Law Minister after independence and also served as draft, chairman of drafting committee? इनमें से किसने जो है आजादी के बाद में आपका जो यूनियन की कैबिनेट है, केंद्र सरकार जो है उसकी जो कैबिनेट थी उसके, उसको लॉ मिनिस्टर के तौर पर ज्वाइन किया था और साथ ही साथ संविधान सभा में ड्राफ्टिंग कमेटी जो थी, जो पूरे के पूरे आपके आपके संविधान के मसौदे लिखकर तैयार कर रही थी या ड्राफ्ट तैयार कर रही थी, उनके, उसके चेयरमैन के तौर पर काम किया था। इसका जवाब हो जाए, इसके ऑप्शंस दिए हुए हैं अलादी कृष्ण स्वामी अय्यर, दूसरा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तीसरा जवाहरलाल नेहरू और चौथे हैं बी आर अंबेडकर। तो इसका सही जवाब तो ऑब्वियस सी बात है अंबेडकर साहब हैं। इन्होंने भारत के पहले लॉ मिनिस्टर के तौर पर ज्वाइन किया था और दूसरी बात कि इन्होंने आपका क्या कहते हैं सर, ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन के तौर पर काम करते हुए दो ड्राफ्ट तैयार करवाए थे भारत के संविधान के, जिसमें से सेकेंड ड्राफ्ट जो है उसको फिर अपने संविधान के तौर पर आज की तारीख में एक्सेप्ट किया गया और वो चलाया जा रहा है। चले अगला क्वेश्चन, तो इसका जो सही जवाब है फोर्टी फिफ्थ का वो ऑप्शन नंबर डी है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। चले next question, question number 46, identify the name of the resolution from information given below. अब अपने को एक रेजोल्यूशन के का नाम बताना है, उसके बारे में अपने को कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, उसको पढ़कर जो है आपको उसका नाम बताना है। It was propose by Jawaharlal Nehru, ये जो रेजोल्यूशन है इसको जवाहरलाल नेहरू के द्वारा प्रपोज किया गया था। It was a momentous resolution that outlined the defining ideals of the constitution of independent India. ये एक मोमेंटस रेजोल्यूशन है जिसने उन सारे आइडियल्स को डिफाइन किया था जिसके बेसिस पर इंडिपेंडेंट भारत का जो है संविधान लिखा गया। तीसरा, it provide, it provided the framework within which the work of constitution making was to proceed. इसने वो फ्रेमवर्क आपको दिया जिसके तहत आपको संविधान बनाने की प्रक्रिया को प्रोसीड करना था। चौथा, it proclaimed India to be an independent sovereign republic, और इसने ये बोला कि हिंदुस्तान जो है एक आज़ाद स्वयं प्रभु देश रहने वाला है, इंडियन इंडिपेंडेंट सोवरेन रिपब्लिक रहेगा। इस पर्टिकुलर रेजोल्यूशन का नाम क्या है? तो इसका जो नाम है वो है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट माना जाता है। आज की तारीख में भारत का जो आपका प्रियम्बल है, उस वो आपका जो प्रियम्बल है बेसिकली ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का मॉडिफाइड फॉर्म है, तो ये इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 46 का जो सही जवाब है वो है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। देख लेते हैं इसको, इंपॉर्टेंट सवाल है। जवाहरलाल नेहरू ने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन आपका संविधान सभा में रखा था 13 दिसंबर 1946 को, और उसमें ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि भारत का संविधान कैसा होगा, किन बातों को ध्यान में रखकर लिखा जाएगा, वो सारी बातें इसमें लिखी गई थी और उन्हीं को ध्यान में रखते हुए फिर जिस तरीके से आपको वो संविधान बनाना है वो बनाया गया, ताकि आप वो चीज़ें अचीव करो जो उस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट में लिखी हुई हैं। तो क्वेश्चन नंबर 46 का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला देखते हैं question number 47, identify the name of the person from the following information given below. अब आपको जो व्यक्ति है उसका नाम आइडेंटिफाई करना है, उसके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन दी गई है उसके बेसिस पे। पहला, he served as the chairman of drafting committee of the constitution. अब हालांकि सवाल आ चुका है ड्राफ्टिंग कमेटी का चेयरमैन कौन था तो आप समझ गए होंगे, बट जो दूसरी इंफॉर्मेशन है कम से कम वो देखना जरूरी है। During the period of British rule he had been a political opponent of the Congress. जब अंग्रेजों का रूल चल रहा था तब ये कांग्रेस के पॉलिटिकल अपोनेंट के तौर पर काम कर रहे थे। तीसरा, he had demanded separate electorates for the depressed caste. चौथा, he was a lawyer and economist. तो ये चारों बातें किस बंदे पे फिट बैठती हैं, उनका नाम है डॉक्टर बी आर अंबेडकर, क्योंकि वो उन्होंने पहले लॉ पढ़ा था, उसके बाद में इकोनॉमिक्स पढ़ने के लिए बाहर चले गए थे, तो लॉयर भी थे, इकोनॉमिस्ट भी थे, और उस पर काफ़ी, दोनों पे जो है काफ़ी कुछ लिखा है। इन्होंने डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड आज़ादी के पहले करी थी, मगर जब दिख गया कि सेपरेट इलेक्टोरेट ने कितना विध्वंस मचाया है और देश का नुकसान हो गया, देश को जो है तोड़ के रख दिया गया, तो उसके बाद में अल्टीमेटली इन्होंने ये बोला कि नहीं, सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड ठीक नहीं है, उसके बाद में छोड़ दी। तीसरा, आपने अंग्रेजों के टाइम पीरियड में या कांग्रेसों के जो है, कांग्रेस जो है उसके पॉलिटिकल अपोनेंट माने जाते थे, कांग्रेस के पॉलिटिकल अपोनेंट रहे हैं। और चौथा, ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन के तौर पर इन्होंने सर्व किया था, ये बात तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। तो डॉक्टर अंबेडकर जो है इस पर्टिकुलर सवाल का सही जवाब है। और ये जो इन्फॉर्मेशन है वो अप-, अपने को याद रखनी है, इसको फिर अपन इस्तेमाल कर सकते हैं अपने पेपर में किसी भी तरीके से। अगर आता है अंबेडकर साहब के बारे में तो इसको मेंशन करेंगे इस इन्फॉर्मेशन को, तो आपको एडिशनल नंबर मिल सकते हैं। अगला, which of the following pair is correct. अब अपने को ये बताना है कि इनमें से कौन सा जो पेयर है वो करेक्ट है। एक तरफ आपको कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं, एक तरफ आपको कुछ डेट्स वगैरह दी हुई हैं। Last meeting of interim, interim government वो है आपका 16 जुलाई 1947। Jinnah elected president of the Constituent Assembly of Pakistan 21 August 1946। तीसरा कॉन्स्टिट्यूशन is signed सितंबर 1946। और चौथा है Muslim League demands dissolution of Constituent Assembly दिसंबर 1947। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। आखिरी मीटिंग जो हुई थी इंटरिम गवर्नमेंट की वो 16 जुलाई 1947 को हुई थी और उसके बाद में फिर आपका आज़ादी मिली और आज़ादी के बाद में फिर आपको अल्टीमेटली एक आज़ाद भारत की सरकार मिल गई। तो ये बात सच है। जिन्ना को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ पाकिस्तान का जो अध्यक्ष है वो 21 अगस्त को नहीं चुना गया था, 11 अगस्त को चुना गया था। भारत का संविधान सितंबर 1946 में साइन नहीं हुआ था, 1949 में नवंबर के महीने में साइन हुआ था और दिसंबर, जनवरी 1950 को लागू हो गया था, 26 जनवरी को। और मुस्लिम लीग ने डिसोल्यूशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जनवरी के महीने में मांगा था, दिसंबर 1947 में, ना कि जनवरी 1947 में मांगा था, ना कि दिसंबर 1947 में मांगा था। तो क्वेश्चन नंबर 48 का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला देखते हैं, Question number 49, match the following. दो लिस्ट दी हुई है, एक तरफ आपको साल के नाम बताएं और एक तरफ आपको इवेंट्स बताएं और आपको मैच करना है। चलें, Quit India movement, Royal Indian Navy mutiny, last Government of India Act and constitution came into effect. तो क्विट इंडिया मूवमेंट आपका 1942 में हुआ था। ए का वन देख लीजिए कहाँ कहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। ए का वन सिर्फ एक ही जगह आ रहा है, तो इसका मतलब ये सही हो जाएगा, मगर फिर भी दूसरे ऑप्शंस हम लोग देख लेते हैं। क्विट इंडिया मूवमेंट आपका 1942 में हुआ था, तो ए का वन हो गया। रॉयल, रॉयल इंडियन नेवी में म्यूटिनी 1946 में हुई थी, बट कई लोगों को नहीं भी पता होगा, इसलिए चलो इसको थोड़ी देर के लिए रोकते हैं। Last Government of India Act 1935, तो सी का जो है आपका थ्री है। कॉन्स्टिट्यूशन कब आया था इफेक्ट में, डी का फोर, अब ये तो सबको पता है, तो आपका ये बी का जो है वो टू ऑप्शन हो जाएगा। तो ए का वन, बी का टू, सी का थ्री, डी का फोर, ये ऑप्शन आपको कहाँ पे देखने को मिल रहा है, क्वेश्चन नंबर 49 का ऑप्शन नंबर ए। तो इस तरह से ये सही हो गया। अगला और आखिरी क्वेश्चन आज के सेशन का, Consider the following statements. The Constitution of India came into effect on 26 Jan 1950. Bharat का संविधान 26 जनवरी 1950 को इफेक्ट में आया था। It is the longest written constitution in the world. कौन सा ऑप्शन सही है हमको ये बताना है। दोनों ऑप्शन सही है, इसमें ज़्यादा कुछ कहने की बात ही नहीं है। तो both option one and two are correct. तो क्वेश्चन नंबर 50 का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलें आगे बढ़ते हैं। So with this we come to the end of the session. आज का जो अपना सेशन रहा है इसमें हम लोगों ने हमारा जो एग्ज़ाम आने वाले हैं उसमें जो सिलेबस है, पांचों जो यूनिट्स हैं उसकी, उसमें से हम लोगों ने 10-10 क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर लिए और उनके बारे में हम लोगों ने डिबेट एंड डिस्कशन वगैरह थोड़ा सा किया है, जिससे कि हम लोग थोड़ा सा रिवाइज़ कर सकें। जिन बच्चों ने अगर कुछ टॉपिक को नहीं छुआ है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वगैरह, तो उनको भी एक अंदाज़ा लगे कि किस तरीके के वो टॉपिक्स हैं एंड ऑल that. तो यहाँ से मुझे पूरी उम्मीद है कि आपके टॉपिक्स वगैरह ठीक ठाक तरीके से ब्रशअप हो गए होंगे। इस तरीके के हम लोग और भी सेशंस वगैरह जब तक आपके एग्जाम्स नहीं हो जाते करते रहेंगे, और आपके जो आपके इंटरैक्टिव सेशंस हैं, डाउट सॉल्विंग सेशंस हैं, वो सब होते रहेंगे। इसके अलावा अगर आप लोगों की कुछ और डिमांड है, आप लोग कुछ अगर और चाहते हैं तो वो भी आप अपना कमेंट सेक्शंस में लिखकर बता सकते हैं। वो सारे सेशंस भी हम लोग आपके लिए लेंगे, जिससे कि किसी भी तरीके से आप लोगों की एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन जो है उस पर असर ना पड़े और आप इफेक्टिवली बहुत बढ़िया तरीके से अपनी प्रिपरेशन वगैरह कर कर तैयार कर पाएँ। तो आज का जो सेशन है वो यहीं पे ख़त्म करते हैं। आज हम लोगों ने बेसिकली आपके जो पांचों चैप्टर आने वाले हैं आपके एग्जाम्स में, उसके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं उसके ऊपर MCQs वगैरह की मदद से उनका रिवीजन पढ़ कर कर ख़त्म किया। समाप्त करने के पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप लोग magnet brains का के हमारे चैनल्स पर जाएँ। आपका इंग्लिश मीडियम का जो magnet brains का जनरल चैनल है उसके बारे में तो आपको पता ही है, जिस पर आप ये वीडियो वगैरह देख रहे हैं। इसके अलावा magnet brains ने हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए भी स्पेसिफिकली एक चैनल जो है डेडिकेटेड बनाया है, तो आप इस पर जा सकते हैं। आप किसी भी स्टेट बोर्ड से हों, अगर आप हिंदी माध्यम से पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर आपको सारा का सारा कंटेंट, एकदम quality content exclusively free of cost Hindi medium के लिए भी प्रोवाइड कराया जाएगा और यहाँ से भी जो है आप इफेक्टिवली अपनी प्रिपरेशन वगैरह कर सकते हैं। एंड इसके अलावा magnet brains की वेबसाइट भी है जिस पर आप जाकर विजिट कर सकते हैं। वहाँ पर भी आपको सारा का सारा जो कंटेंट है English, Hindi medium, N T N C, N T S C, olympiad और बाकी सारे एग्जाम्स का आ, बाकी सारी क्लासेस का कंटेंट आपको एकदम ऑर्डर तरीके से अरेंज मिल जाएगा, तो आप वहाँ से भी जाके जो है एक्सेस कर सकते हैं, इसको पढ़ सकते हैं। तो किसी भी तरीके से आप करें, कोई इश्यूज़ नहीं है, मगर अपनी पढ़ाई वगैरह को कंटिन्यू रखें, कंसिस्टेंसी के साथ मेहनत करें, रुके नहीं, झुके नहीं, आगे बढ़ते जाएँ तरक्की के पथ पर। ना सिर्फ एग्जामिनेशंस में अच्छा परफॉर्म करें बल्कि आप अपनी लाइफ में भी बढ़िया परफॉर्म करें। इसी नोट पर I would be calling it the day, concluding the lecture, and यहीं पर मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा, समाप्त करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखें, खूब ध्यान रखें अपना, हंसते मुस्कुराते रहें, खुश रहें, पढ़ते लिखते रहें, तरक्की के पथ पर आगे बढ़ते रहें, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली जुड़े रहें Magnet Brains के साथ। थैंक यू, जय हिंद।